सबी साथियों को नमस्कार और उमीद है आप सभी अच्छे होंगे मिरे मित्र आज के इस वीडियो सेजन में हम लोग डिसकस करने वाले हैं प्रोडिक टेबल के महा मैरा थनकी मैंने तो अपना कमर कस लिया है अब बारी आपकी है कि आप हमारे साथ इस वीडियो में कितना दे आज के साथ हम लोग जो भी एंसी आटी के टर्म होंगे उन सभी को डिसकस करेंगे और साथ में मिरे मित्र एम सी क्यू लगाते चलेंगे और यह सभी कुष्चन अपडेटेट है जो कि आपके रिसेंटली एक्जाम में पूछे गया है तो ऐसे में यह आपका पूरा सिसन आ क्या हुआ है आप वहां से जा करके PDF एक्सेस कर सकते हो दाहाल आईए अपनी सेसन की सुरुवात करते हैं और देखते हैं एक्जाम रेलेवेंट क्या कुछ सीख पाते हैं मिरे मित्र सेसन को सुरू करने से पहले एक चोटा सा अपडेट और आप सभों को देना चाहूंगा और ऐसे भी मिरे मित्र अगर आपको केरियर में सफलता चाहिए तो सुर्ज देवता को जल देना ही पड़ता है और छट महापर्व का दौर चल रहा है और आपके लागातार कॉल, मैसेज, वर्सप आ रहे थे कि गुरु जी आपने ओफर जल्दी खतम कर दिया, आपने ओफ कि साथ नमंबर से ले करके आठ नमंबर तक, यनि कि आपका साथ नमंबर जब बारा एम सुरू होगी उस वक्त से ले करके और सर आठ नमंबर 11.69 पीम तक हमारे जो भी बैचेज है, वो परतेक बैच आप 199 में परचेज कर सकते हैं, मेरे मित्र ध्यान में रखिएगा, चाह आप 199 में इन्रॉल कर सकते हैं, हमारा NCRT Science 6-10 Science Foundation बैच हो, 199 में इन्रॉल कर सकते हैं, मेरे मित्र और साथ ही Basic Science and Engineering की बैच हो, आप 199 में इन्रॉल कर सकते हैं, तो The Logical Science अप्लिकेशन को आपको Google Play Store से डाउनलोड करना होगा, और मेरे मित्र उस अप्लिकेशन पे जितने भी ब Science Special 199, NCRT 6-10 Science Foundation 199, Basic Science and Engineering Growing 199, मेरे मित्र आप बस केबल और केबल, सर ये 7 और 8 नमंबर, सर इस फीम इन्रॉल हो सकते हैं, और मेरे मित्र इसके बाद आपका कोई बहाना नहीं होना चाहिए, कि ग्रुजी हमारे पास पैसा नहीं था, हम बहुत कमजोर थे, हम नहीं ले पाए, हम बढ़ा महा डिस्कॉंट तो और कुछ हो ही नहीं सकता है, ध्यान रखेगा ये बैच, सभी बैचेज आपको The Logical Science Application पे मिल जाएंगे, और मेरे मित्र अगर आप में से किसी भी छात्र को, चुकि मैं ये चीज पहले दिया था, और बहुत सारे छात्र लगा था, कॉल कर रहे देगी गुरु जी पहले 99 में मिल रही थी, तो मेरे मित्र हरे प्रतिक चीज का एक समय होता है, और ध्यान में रखेगा कि 7 से 8 नमबर, 7 से 8 नमबर तक, मेरे मित्र अगर आप हमारे साथ रुकुमिनी साइंस के Volume 1 और Volume 2 दोनों को खतम करना चाहते हैं, recorded session चाहते हैं, सर इस एक्जाम में हमको पूरा कबर नहीं हो पाएगा, हम Group D के लिए लेना चाहरे हैं, हम NTPC के लिए लेना चाहरे हैं, तो मेरे मित्र बस आज आईए, साइन्स का पूरा का पूरा आपका जो concept है, वो के लिए हो साएगा, तो सर 7 से 8 नमबर जो practice match है, सर 99 रुपीज में सब कर सकते हैं, पहराल बात करते हैं मेरे मित्र, हम लोग अपने topic की, ध्यान दीजेगा, कि जो हम लोग का predictable में पहला topic है, वो है डॉपराइनर का त्रीक नियम, मेरे मित्र आप सबों को मालूम होना चाहिए, कि आपका जो आबर्थ सारनी है, predictable है, उसको बनाने में कई अबर्थ सारनी के रूप में, जो हम सभी, modern predictable के रूप में धेखते हैं, ध्यान में रखियेगा, कि ये वैसे प्रियास थे, जो तत्तों के परमानु दरभमान और परमानु करमांग से रिलेट करके, तत्तों के गुनों को समझने का प्रियास किया जा रहा था, जिसमेंसे श लेहा करके बदल दिये, उन्हें बताया कि तत्तों का गुंधर्म उसके परमानु संख्यां के दोरा ज्यादा बढ़ियां तरीके से एक्स्प्लेन किया जा सकता है, तो मिरमितर आपको ये ध्यान में रखना होगा, कि आपकी एक्जाम में जो सवाल पूछे जाते हैं, उसमें चारो पाचो टापिक से आपके एक्जाम में महत्तपुन सवाल पूछे जाते हैं, तो सवाल यहां पर यह है कि ग्रुजी, ये जो डॉबराइनर का ट्राइड है, क्या इससे पहले के दोरा बेग्यानिकों ने प्रियास नहीं करा था, बिल्कुल करा था, अगर हम लोग धार पे भी तत्तों के गुनों को समझने का प्रियास करा, लेकिन वो सब भी फल हो चुके थे, जब तत्तों के गुनों में थोरी सी भी रिलेटिबिलिटी आनी सुरी हुई, वो कहां से, मिरमित्र डॉबरेनर ट्राइड से, और इसलिए आपके एक्जाम में, डॉबरेनर, के त्रिक की उपलब भी क्या थी? पहला option है कि अनुओं की परमानुकता का अध्यन करने का पहला प्रियास, दूसरा है तत्तों के गुन धर्म को परमानु द्रमानों के साथ जोडने का पहला प्रियास, और तीसरा है तत्तों के रंग का अध्यन करने का पहला प्रियास, और डॉब्रेनर साहब ने प्रियोडिक्टेबल के लिए कुछ काम किया था, क्या काम किया था? आप सभी ये ध्यान में रखेंगे, कि डॉब्रेनर ने तत्तों के गुनों को आसानी से समझने होतु, सर्थ तिन तत्तों का समू बनाया था, और उस तिनों ही तत्तों को उन्होंने परमानु दरबमान के बढ़ते हुए करम में सजाया और फिर उन्होंने क्या पाया कि जो बीच वाला तत्तों का परमानु दरबमान है वो किनारे के दोनों तत्तों के परमानु दरबमान का वासत है और मिरमित्र जब उन्होंने इस रिलेटिबिलिटी को देखा तो ये बताया कि ये जो है ये तीनों ही तत्तों के गुनों में समानता को बताती है जैसे अगर हम आपको समझाने के लिए यहाँ पे एक एक्जामपल ले कि A, B और C ये तीनों तीन तत्तों हैं जो बढ़ते वे परमानुदरब्मान के करम में सजे हुए हैं तो जो B का अट्कम मास होगा वो डॉब्रैनिर के अनुसार क्या था सार a plus c मशाणू नहीं की किनारी के इन तीनों के गुनों में समानता है तो परमानुदरबमान से ये तत्तु के गुनों को समझने की कोशिस कर रहे थे कि इसका जो atomic mass है उसमें ये relation है कि किनारे के दोनों का आसत है बीच वाला तो फिर पहला question ये है कि अनों की पर्मानुकता तो पर्मानुकता की यहां पर कहीं चर्चा ही नहीं हो रही है दूसरा है कि तत्तों के गुंधर्मों को पर्मानुद्रमान के साथ जोरने का पहला प्रियास हम आपको क्या समझा रहे हैं कि तीन तत्तों लिए ABC और इन्होंने बताया कि बीच वाले तत्तों का पर्मानुद्रमान जो है वो किनारे के दोनों तत्तों के पर्मानुद्रमान का उसत होगा और ये इसकी समानता होगी इसलिए ऐसा होगा तो मिरे मित्र तत्तों के गुंधर्म को पर्मानुद्रमान के साथ जोरने का जो पर्थम परियास है वो क्या है डॉब्रेनर के त्रिक की उपलब्धी है डॉब्रेनर से पहले ऐसे कोई भी बैग्यानिक नहीं थे जुन्होंने इस तरह से तत्तों के पर्मानुद्रमान के साथ उसके गुनों को समझने का कोशिस करा हो तो जो सवाल पुछा गया कि डॉब्रेनर के त्रिक की उपलब्धी क्या थी आप कहेंगे तत्तों के गुंधर्म को पर्मानुद्रमान के साथ जोरने का पहला प्रिया कि अगर हम लोग Constable North Bride के त्राइड की बात करते हैं तो ढूरेनर ने धीजित दिए थे लीथीऑ लीथीम लीथीँ सोडिय और पटेसियं कैल सीन спорт एर और थी और फिर क्लोरीन ब्रोमीन और और IOT और मिरे मित्र आप सभी को ये ध्यान में रखना होगा कि यहाँ पे जो आपका लीथियम है इसका अटोमिक मास कितना होता है आप सभी कहते हैं कि गुरुजी लीथियम का अटोमिक मास लीथियम का अटोमिक मास जो है वो साथ होता है कितना होता है साथ होता है और मिरे म 30 होता है, 1940 हम लोग लेते हैं, 1949 लेते हैं, तो आप सिंपल 1940 लेलो, ज्यादा सही रहेगा, आप क्या कहोगे, कि गुरुजी अब इस हिसाब से, इस हिसाब से, जो सोडियम है, इसका परमानुदरब्मान, इसके और इसका असत होना चाहिए, क्योंकि रूल तो आपने यही बता 40 अगर हम जोडते हैं, बटा 2 करते हैं, यह हो जाएगा हमारा 47 बटा 2, क्या हो जाएगा, 47 बटा 2, और मिरमित्र अगर आप इसको डिवाइड करेंगे, तो क्या कहेंगेगा, यह गुरुजी 23 दूना 46 हो जाएगा, और 23.5, मतलब 5 दूना 10, 3 दूना 6, 1, 7, और आपका 2 द लिवा रहा है, तो इस तरह से डॉब्रेनर साब ने तत्तों के 3-3 तत्तों का एक समू बनाया, जिसमें इन्हों ने यह पाया, कि सर जो उसका परमानु द्रबमान है, वो कहीं न कहीं उसके गुनों को समझने के लिए हमें मदद कर रहा है, लेकिन क्या हुआ, तो मिरमित्र इस से आगे के तत्तों पे वो लागू ही नहीं हो रहा था, ध्यान दीजिएगा, यहां पे बात करी जा रही है कि परमानुकता, तो आपको ध्यान में रखना चाहिए, कि अटॉमिसिटी का मतलब क्या होता है, आप सभी कहेंगे कि किसी भी अनू में उपस्थित परमानु क कि संख्यां उस तत्तों की परमानुकता क्या है, जैसे ऑक्सीजन है मिरे मित्र ओठू, तो इसमें ऑक्सीजन के कितने परमानु है, आप कहेंगे दो, तो मिरे मित्र ओक्सीजन की अटॉमिसिटी कितनी हो गई, आप याद रखेंगे, दो हो गई, अब इसी तरीके से अगर अगर आम O3 की बात करेंगे तो आप कहेंगे गुरुजी, O3 की जो आटोमिसिटी होगी, वो तीन हो साइगी, क्योंकि O3 तीन ऑक्सीजन से बना है, तो ध्यान में रखेगा कि किसी अनु में मौझूद कुल परमानु की संख्यां उसकी परमानुकता होती है, अगला सवाल, केलसियम, एस्ट्रांसियम, बिरियम और क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोटीन है, अब इसको जब ऐसे पर रहे हैं, तो अभी अग्जाम, अभी हम आराम से बोल रहे हैं, लेकिन एक्जाम में जाएंगे तो भूल जाते हैं, लेकिन मेरे मितर आपको भूलना नहीं है, जैसे ही भूलेंगे, मेरे मितर आपका नंबर कटेगा, तो क्या कहिएगा, कैसे याद होगा गुरुजी, तो पहला तो आप सभी ये कनफर्म हो जाना, कि डॉब्राइनर ने जो अपना नियम दिया था, उसमें केबल और केबल वो तीन ट्राइड की खोज कर पाए थे, पहला ट्रा दूसरा ट्राइड और तीसरा ट्राइड जो कि आप सभी न भी जस्ट देखा है, पहला ट्राइड, दूसरा ट्राइड और तीसरा ट्राइड, ये भी सवाल पूछे जाते हैं, ये भी सवाल पूछे जाते हैं, कि डॉब्रेनर के ट्राइड का, डॉब्रेनर ने टोटल कित लीना के कैसरभा चल बимо चल परो अयोडीन लाने गुरु जी एसे कैसे याद होगा तो ये लीना के है तो ली ली यी हो गया न तो आप सभी एन ए कहेंगे और के तो आप सभी कहेंगे सर लीथियम, सोडियम और lavender lookUNG पहला क्या शरा ये इसको हम लोग बिए कह दे रहे हैं स क्या हो गया केलसियम, एस्ट्रांसियम और बिरियम आपका दूसरा ट्राइड हो गया डॉबराइनर का और तीसरा मेरमितर आपको ये ध्यान में रखना है कि चल ब्रो तो सी एल, ब्रो, बी आर, आयोडीन तो आई, याद राखेंगे क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, क्या है डॉबराइ कुछ निस ऑफ्सन नमबर थी नेक्स सवाल देखिएगा वस्तन नमबर थी आप से पुछा जा रहा है कि डॉपराइनर के अनुसार निम्र में से कौन सा सत्त है त्रिक के पहले और तीसरे तत्तों के परमानु दरबमान का योगफल आप गहेंगे बिल्कुल नहीं होगा एक के पहले और तीसरे तत्तों के परमानु दरबमान का समानतरमाद दूसरे तत्तों के परमानु दरबमान के बराबर होता है हमने आपको क्या बताया कि तीन तत्तों A B C है तो जो बीच वाला तत्त है उसका परमानु दरबमान की नारे के दोनों ही तत्तों के परमानु द सान निवन में से कौन सा सत्त है तो पहला योगफल वाला बात तो गलते हो गया यह वह इसमें सही होना है अद दूसरा पढ़े तामरा लग रहा है गुरु जी सही है कहा है इसमें कहा जारा कि पहले और तीसरे तत्त के पर्मानुद्रमान का समानतरमाद बोले तो आसत दूसरे तत्त के पर्मानुद्रमान के बराबर होता है एक रहा डीजर भलक लेते हैं तेसर का चौथा भी देख लेते हैं कहरा कि तरीक के पहले और दूसरे तत्त के पर्मानुद्रमान का योगफ सब्सक्राइब करने का प्रियास किया इसके लिए उन्होंने कितने तत्तों वाले कुछ समू की पहचान की बताओ आपको कोई जंजट होगा क्या कहिएगा गुरुजी अपी जस्ट हम लोगों रिभाइज करा है कि डॉबरेनर ने जो ट्राइड की खोज करा था उसमें उन्ह तो आप से पुछा जारा है कि डॉबरेनर के तरिक के नुसार इन में से कौन सा तत्त तक केल्सियम और बिरियम के मध्यिश्टित हो सकता है मेरे भित्र अभी जस्ट मैंने क्या बताया कैसर बा कैसर बा मतलब कैल्सियम और बिरियम के बीच में कौन है आप कहिएगा पुछा जाड़ा है आप से कि डॉब्राइनर तरीक के पर्थम और तिर्तिय सदस फॉस्फोरस और एंटी मनी है इस तरीक का दूसरा सदस क्या है बताओ बनेगा इसको रटनेक जरत नहीं है चला आपको क्या मालूम होना चाहिए बस कुछ तत्वों के परमानुधरभमान माल लोग लेते हैं और एंटी मनी है तो आप सभी ध्यान में रखेंगे कि एंटी मनी का मास कितना होता है तो सर 100 01.74 होता है और हम लोग इसको कितना लेते हैं तो सर एपरॉक्स में एक सबस लेते हैं रिते आप में कितना 123 लेते हैं आप मीडेमित्र आप से ये पुछा जा रहा है कि दॉप रैस्टाइब टुस और तिर्टिया स्दस और एंटी मनी है तो पैला सदस पासफोर सदस तेर्टिया सदस सेूब Ricky liberaal तो पुछा जा रहा है एकर बीचल का तक तो कौन सा होगा मतलब दो नमबर पे तक तो कौन सा आएगा बताओ ना बनेगा क्या कहोगे कि गुरुजी दुनु के पर्मानु दर्मानते लिखिये दिये हैं 122 पलस 31 अब बता क्या हो जाएगा दो क्या हो गया दो एक तीन और तीन दुपाँच और ये क्या हो जाएगा आप कहेंगे गुरुजी 153 बता दो अब अगर आप इसको डिवाइड कर लो चला तो 153 को 2 से डिवाइड करोगे दो सत्य चोदा हो जाएगा और फिर आपका 2 पं यह मिरमित्र एप्रोक्स 76.5 के सम्थिंग आएगा 76.5 के सम्थिंग सर किसका होगा तो आयोडीन का अटमिक मास आपको याद रखना परेगा चला यह महत्पुन्तत्त हैं ध्यान दीजेगा मैं स्टामाग दे रहा हूं आपके एक्जाम के लिए कि ऐसे सवाल आ सकते हैं इस प परमानु संख्या याद रखना है यह सवासाथ इस पूछ रहा है तो इससे न चलेगा एक से तीस एक बेसिक है कि यहां तक कर लोगे तो एक लिमिटेशन है कि जो भी सवाल आएंगे उसको टेकल कर लोगे लेगिन कुछ ऐसे सवाल आते हैं जिसको आपको मेंटली रूप स प्रिपर रहना होगा और यह सवाल के लिए क्या पूरा अबर सर नहीं याद रखनी पड़ेगी नहीं जैसा सवाल आया इंपोर्टेंट एलिमेंट है यही रिपीट होगा हम इसका परमानुभार याद रख लेंगे तो आयोडीन का अटॉमिक मास कितना होता है चला आयोड हम लोग बात करेंगे किसकी आर्सेनिक की तो आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी आर्सेनिक का जो मास होता है वो 87.5 पुछ होता है लेकिन हमारा वेल्यू कितना आ रहा है 76.5 तो याद रखिएगा कि 76 और 87 के अगर हम लोग कंपरीजन करेंगे तो आप कहेंगे दोनों ल टत्त के बारे में यहां पे क्लपना कर रही है तो वो जो कलपना की वी तद्त है वो क्या है आप सभी कहेंगे क्रोजी आपसा नमब्ड़ यानिक आर्सेनिक किया इसमें आपको कोई समस्या है मेरे मित्र, क्या इसमें आपको सुरी, आर्सेनिक का जो अटामिक मास होगा चला, वो 74.5 के सम्थिंग होगा, याद रखना है यह चीज, हम 87 बोल रहे हैं, हमारे माइंड में आ रहा है, 74.5 होगा, तो 74.5 के सम्थिंग 76.5 है, तो भी आंसर आपक कि तीन तत्त को बढ़ते वे परमनुद्रभमान के करम में सजाय जाएगा, तो बीच वाले तत्त का परमनुद्रभमान क्या होगा, कि ना रेके दोनों का आउसाथ होगा, अब approximate values होगा, उसको match कर लेंगे और answer टिक कर देंगे, तो इसमें कोई लागला बेटा नहीं होना चा सोडियम और पाटेसियम, क्या कहेंगे, गुरुजी सोडियम भी सामिल है, और उसमें कोई सामिल होगा, तीसरा से तस, पाटेसियम सामिल होगा, मिरमित्र अगला सवाल देखिएगा, कुछ्स्त नमबर एट, कि डैस ने उत प्रिरक के रूप पर, प्लेटीनम पर पहला याद रखेंगे, ये चारों ही वैसे भग्यानिक है, जिन्होंने क्या करा, सर आबर सारनी के लिए अपना एक एहम रोल प्ले करा, अब हम लोग तो कई बार इस चीज़ को पढ़ते हैं, कि डॉबरेनर के द्वारा क्या किया आया था, कि सर प्लेटीनम पर उत्प्रिरक को उत्प्रिरक के रूप में भाचाना गया था, लेकिन मिरमित्र आपको ये ध्यान में रखना होगा, कभी कभी आपको फसा देता है, कि डॉबरेनर का पूरा नाम क्या था, तो याद रखेगा, डॉबरेनर का पूरा नाम जॉन उर्फगांग डॉबरेनर था, कहा के थे, सर ट्राइड बनाया वो तो बनाया ही, मिरमित्री ये प्लेटीनम को उत्प्रिरक के रूप में सबसे पहले पहचाना था, प्लेटीनम को उत्प्रिरक के रूप में सबसे पहले किसने पहचाना, आप कहेंगे ग्रुजी डॉब्रेनर ने, that's why right answer of this question is option number C, मुझे नहीं लगता है कि अब आपको डॉब्रेनर ट्राइड के इस आठ question को करने के बाद, कोई और सवाल दे दिया जाए, तो आपको उसमें कोई दिक्कत होगी, अब आईए, हम लोग सीधे चलते हैं कहां, सर तत्तों के आबरती भरकी करन, और बात किसकी करते हैं, सर निूलेंड ओक्टेव नि करतों को उसके बढ़तेवे पर्मानु दरभमान के करम में, एक से लेकर के आठ तक क्या किया जाए, सजाया जाए, तो प्रते एक आठ में तत्तो का गुन पहले जैसा होगा, और इन्होंने इसकी तुलना किस से कर दी, सर भारत्य संगित के सुर से कर दी, क्या कहते हैं सर मतलब सात्मा तत्त के बाद आठमा तत्त क्या हो रहा है, सर पहला वालरी पीठ हो रहा है, तो निउलेंड बाबा ये सोच में आए, और क्या कहें, कि जिस तरह भारतिय संगीत में, प्रते एक आठमा तत्त पहले के जैसा होता है, उसी तरीके से अगर हम तत्तों के गुन ध पूछे जाते हैं, कैसे पूछे जाते हैं, तो गौर फर्माईएगा, कुस्टन नमबर नाइन आप से पूछा गया, कि निउलेंड के अस्टक में तत्तों के बीच आवर्तिता केबल तक देखी गई थी, केल्सियम, क्रोमियम, कार्बन, कोबाल्ट, वोट इस दर राइट आप कहेंगे, कि गुरु जी आपने जो बताया, कि निउलेंड का आक्टेव रूल ये कहता है, कि एक से लेकर आठ तक तत्तों को अगर बढ़ते बे परमानु द्रमान के करम में सजाए, तो प्रते एक आठमे तत्तों का गुन पहले से मैच करेगा, ये बात तो हम सदियों से आ रहे हैं, पढ़ते हुए, लेकिन हम कभी भी निउलेंड के आक्टेव रूल को देखे ही नहीं, फील ही नहीं किये, तो चिला जी, आप सभी ये ध्यान देना, कि यहाँ पे जो आप देख रहे ही, ये क्या है, निउलेंड आपर सार्णी का, आपके निउलेंड अस्ट निउलेंड के अस्टक नियम पराधारित, निउलेंड का फिरूडिक्टेबल है, जाहिर सी बात है, कि सर वही बनाया है, तो वही होगा करता धरता, सवाल ये है, कि गुरुजी इस आबर सार्णी में ऐसा क्या है, जो हमारे एक्जाम में सवाल पुछा जाता है, तो ध्यान देना चला, कि निउलेंड का जो अस्टक नियम था, वो जब दिया गया था, तो आपको ये मानना परेगा, कि निउलेंड साहब जो थे, वो थोरा सा ओबर्कोंसीडेंसियल आदमी थे, ओबर्कोंफिडेंसियल चला, ये क्या बताест, ये क्या बताए, कि हमारे पास टोटल 56 इसको हम सजा दिये अब भविश में हमको आगे का तत्त नहीं मिलेगा फिर मित्र यह बात फेल हो गया अभी हम लोग 118 तत्त के जमाना में जी रहे हैं और ध्यान देंगे कि जब निवलेंड सहाब ने चलो अपने समय के 56 तत्त को एरेंज करा तो उन्होंने क्या पाया उन्होंने फाया कि हाइड्रोजन की प्रपटीस फ्लोरीन से मैच कर रही है क्योंकि उन्होंने प्रतेक तत्तों को उसके बढ़ते वे परमानुदर्मान के करम में सजान लीथियम जो था वो सोडियम के जैसा था अब बेरिलियम जो था है वो मैगनेसियम के जैसा था बोरोन जो है वो एलुमूनियम जैसा था अब आपका जो कार्बन है वो सिलिकन जैसा था नैट्रोजन है वो फस्पोरस जैसा था ऑक्सीजन है वो सलफर जैसा था तो निवले जब निवलेंड ने इस उख्ड़ रूल को आपने 56 एलिमेंट पे अपलाई करने की कोशिज करा तोвал किया हुआ बर्लियुम life N fell हुआ। आता है। लागू हो रहा था याद रखना एक और सवाल पूछा जाता है कि निव लेंड ऑक्टेव का पर्था मतातों तक होगे गुरुजी हाइड्रोजन अन्तिम तक होगे थोरियम क्या कोगे थोरियम और याद रखना चिला कि पूछेगा कहां तक लागू होता है अस्टकनियम तो आप कहेंगे कैल्सियम तक कैल्सियम तक ही लागू होता है क्या होता है कैल्सियम तक ही लागू होता है तो यह चीज आप सभी ध्यान में रखना आपकी एक्जाम के लिए सर रामबान है अगला सवाल देख लीजिए कुस्टन नंबर 10 पुछा जा रहा है कि उतक्रिस्ट ग नॉबल गैस एलिमेंट किसको कह रहे हैं? सर हीलियम, हीलियम, नियोन, आरगन, क्रिप्टन, जनन और रेड़न को कह रहे हैं. तो इसकी खोज कब हुई? सर इसकी खोज न्यू लेंड और मेंडलिप के आपर सारनी के बाद हुई. तो जो सवाल है कि उतक्रिस्ट गैसों को न् समय वह चल रहा है मिरमित्र कि आप इसमें कितना ज्यादा से ज्यादा टॉपिक को आप रिभाइज कर पाते हो. तो यह सवाल वैसे होने चाहिए जिसमें हमें समय देना पड़े. और मिरमित्र आप सभी यह हमेंसा ध्यान में रखिएगा कि लगभग जो टॉपिक हैं आप अगला सवाल देख लेना कुस्टन नंबर 11 आप से पुछा जा रहा है कि तत्तों को उनके परमानुद्रमान के बढ़ते करम में रखकर बनाई गई निवलेंड के तत्तों की ववस्ता में अंतिम तत्तों डैस था. क्या कहोगे कि गुरुदी अभी जस्ट परें थोरि इंपोटेंट सवाल है चला, बहुत ही इंपोटेंट सवाल है, बेसिक बात है यह, निवलेंड साब जब अपना प्रियोडिक केबल बनाए, अपने ऑक्टेव रूल के बिस पे, तो ये तो उन्होंने बढ़े ही सरलता से कहा दिया कि प्रतेक आठ्वे तत्तों का गुन पह अपने दिब्द्रिष्टी से ये देख पा रहे हैं कि कोबाल्ट निकेल ये लोहा के जैसा होता है, इसको लोहा के सरी नहीं में रखना चाहिए, लेकिन लोहा को बैरागी बना करके कहा रख दिया गया है, ऑक्सीजन और सलफर के साथ, बताओ, जो कोबाल्ट निकेल के बाबा ने क्या करा, सर उसको अलग कर दिया, अब जो लोहा है, तो सर अक्सीजन और सलफर के साथ, गैस के साथ लोहा बैठा हुआ है, बताओ, केतना परिसान होगा, कोबाल्ट निकेल, सर फ्लूरीन, क्लूरीन और ब्रोमीन यानि कि जो आकरसित करने वाले तत्म हैं, उनक प्रहनम को सर किसके साथ रख दिया, बोरोन अलमुनियम और क्रोमियम के साथ रख दिया, तो मिरमित्र आपके एकजाम में कई बार सवाल ये पुछा जाता है, क्या, जो पूछा गया है, कि नुवलेंड द्वारा किन दो पत्तों को एक ही स्लाट में रखा गया, तो आप क् आवाल देखिएगा, कुछिस्सन नंबर थर्टीन पूछा जा रहा है, कि नुवलेंड ने अपने अस्टक की तुलना डैस से की, नुवलेंड ने अपने अस्टक की तुलना संगीत की सुर्च से की, जिस तरह संगीत में सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा, मिरमित्र, सा, आठमा जो तित्व है वो क्या है पर ना के बाद सा आठमा तत्व सा में चला गया मतलब सर अंतिम जो है वो पहले से मैच कर गया और यह किस पर आधारित है संगीत के सुर पे तो आप कहिएगा राइट आंसर आप दिस कुस्ट्टन इस ऑपसर नंबर सी सवाल कुस्टन नंब बाबु साहिब किस रूल पर दिये थे अपना किस चीज पर आधारित नियम दिये थे आप कहेंगे परमानुद्राभमान पर तो मिस्टेक नहीं करना है चला नुवलेंड का हो डॉब्राइनर का हो मेंडलिप का हो क्या कहिएगा कि सर जो रूल यह आबर्ट सार्णी थी वह इसके परमानुद्राभमान पर आधारी थी तो जो सबाल करा जा रहा है कि नुवलेंड ने तत्तों को उनके डैस के आधार पर आबर्ट सार्णी में विवस्थित किया और धात्विक लक्चन नहीं धात्विक लक्चन नहीं परमानुद्राभमान के आरोही करम और कि अगर एक से लेकर आठ तक के तत्तों को उसके बढ़ते हुए परमानुद्रमान के करम में सजाया आजाए तो राइड आंसर आप दिस कुस्टन इस ओप्सन नमबर सी आप क्या रहा है कि परमानुद्रमान के आप रोही करम तो यह घटते करम होगा आंसर ही नहीं होगा यह हमारा अगला सवाल देख लो कुस्टन नमबर 15 पुछा जा रहा है कि न्यूलेंड के अस्तक सिद्धान के अनुसार पोटेसियम और कॉपर के बीच कितने तत्तों मौशूत है आप क्या कहेंगे कि गुरुजी यहाँ पे न्यूलेंड के अस्टक नियम की बात कि जा रही है और हम सभी कहेंगे कि पोटेसियम और कॉपर में समानता होगी तो जाहिर सी बात है कि दोनों गे बीच में टोटल साथ तत्तों होंगे तो राइट आंसर आप दिस कुस्टन इस ओप्सन नमबर यह नेक्स सवाल देख ली सी कुस्टन नमबर 16 पूछा जा रहा है कि न्यूल न्यूलेंड का ओक्टेव जो रूल है उसका पहला तत्त है और अंतिम तत्त थोडियम है अंतिम तत्त थो क्या है थोडियम है मेरे भाई अगला सवाल कुस्टन नमबर 17 पूछा जा रहा है कि निमलिखित में से गलत कथनों का चैन की सिय न्यूलेंड ने तत्तों को बढ़ एक आठ में तत्त में पहले के समान गुन मौजूद नहीं थे बिल्कुल गलत है अस्टकनियम केबल और केबल केल्सियम तक लागू था जबकि मेगनेसियम की बात की जा रही है और आपको कहा जा रहा है कि गलत कथन का चैन कीजिए तो आप सभी क्या कहेंगे गुरु जी जलत कथन केबल और केबल चार है अगला कुस्टन नमबर 18 आप से पूछा जा रहा है कि निवलेंड के अस्टकनियम के अनुसार इन में से किन तत्वों के गुन धर्म समान होते हैं वेरिलियम और मेगनेसियम फिर आपका पटेसियम और कोबाल्ट सर्थ सोडियम और क्लोड समान क्या कहिएगा कि अभी जस्ट हम लोगों ने देखा है कि अबर्सारनी में निवलेंड के अबर्सारनी में बेरिलियम और मेगनेसियम की परपटीज क्या होती है आप सभी कहेंगे गुरू जिस समान होती है ऐसे सवाल लगातार पूछे जाते हैं और आप सभी confused होते रहते हैं तो मिरे भाई आपको confused होने की जरूत नहीं है बस एक छोटा सा concept आप सभी ध्यान में रख लेंगे जब भी आपको Newland के octave, Newland के octave predictable पे पकर बनानी होगी तो बस एक चीज आप सभी याद रखेगा, एक इसमें आप देख रहे हो कि सुर्वात hydrogen से की गई है और खतम थोड़ियम पे होगा, तो जो इसके सर पूरे अगर आप आबर्त को देखोगे, पूरे आप आबर्त को देखोगे सर इस तरीके से और पूरे इसके समू को देखोगे, तो आप आओगे ये पहला है, ये दूसर मौझूद है, आप कहेंगे सरसाथ मौझूद है, अब याद रखिएगा कि आप कहीं से भी काउंट करेंगे, जैसे मालो हाइड्रोजन से आप काउंट करेंगे, तो आठमाता तो आपको कहां मिलेगा, फ्लोरीन पे मिलेगा, लिथियम से आप काउंट करेंगे, तो आठमा उपर वाला जो आपका ये दिख हाँ है कि लिथियुम सोडियूम के साथ बरीलियम मेगनिसियुम के साथ बोरोन एलुमौनियम क्या होंगे Newland Crage इसके freedom में सभाणता होंगी potassium और copper आप कहेंगे आप पर उप्म पर के का यह जेखे भूल की क्या थी? आप कहेंगे गुरुजी अभी बता हैं कि कम यहां थी? तो अगला सवाल देख लीजिए, क्या राए कि नुवलेंड के अस्टेक में इन में से किन दो तत्तो को हाइडोजन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन के साथ समान अस्थम्भ में रखा गया, आप कहें दूसरा तत्तो निमलिखित में से किसके जैसा होगा, तब क्या कहते हैं? कुछ नहीं कहते हैं, हम एक से लिए करके आठ तक तत्तो लिख रहे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, हम ये आठ तक लिखें, लिखेंगे पहला का गुन सर जी, आठमा स मैच करेगा कोई दिक्कत नहीं है अब देखो कि 11 12 13 हम ये भी लिख सकते हैं सर जब नियुलेंड ने रूल ही दिया था तो हम कुछों कहीं तक जा सकते हैं जब हमारे पास ग्याद तत्तों की संख्या है तो एक से काउंट कि ये तब न चला पहला गुन 8 माग समान हुआ अब अगर दू से काउंट कर रहे हैं दू को पहला मान रहे हैं तो आपके ये गाई गुरुजी पहला हो जाएगा दूसरा तीसरा चौथा पचमा छठा सत्मा अठमा दूसरे स्टाट करेंगे दिसका प्रोपर्टीज आठमा तत्तों कौन सा होगा अपके गुरुजी जो 9 न समा ततों से अपु스ôm देगा quand यह और अस से मचДа खरेगा तो आपके सब्सक्राको आपके आबरती बश्ता तत्ततों निम्लीकर में से किसके जैसा दिखता है आप कहेंगे दसमा तत्तों ती श्री के जैसा दिखेगा प्रोचत नंबर हची सबस्शला गारा है कि नुरुज कि अबर तालिका में तत्तों को डैस हैलोजनों के साथ रखा गया मिरमित्र नुवलेंड के अबर तालिका में तत्तों को डैस को हैलोजन के साथ रखा गया क्या कहोगे कि गुरुजी कोबाल्ट और निकेल को सर्किस के साथ रखा गया है है हैलोजन के साथ रखा गया है अगल पुछा जा रहा है कि लोहा जो की गुनों में कोबाल्ट और निकेल जैसा होता है को इन तत्तों से बहुत दूर रखा गया है यह किसकी कम्यों में से एक था मेरे मित्र क्या कहिएगा कि गुरुजी जब भी निवलेंड के ओक्टेव रूल की कमी की बात आएगी तो पहला तो यही 56 तत्तों रहेंगे जो कि संबब नहीं हो पाया एक 1818 तत्त है दूसरा कि सर उनका मानना था कि जो पिरोडिक रूल बनाया गया है वो 56 तत्त तक लागू होगा नहीं हुआ कैल्सियम तक ही लागू रहा और तीसरा सर कोबाल्ट और निकेल जैसे तत्तों को जो लोहा के साथ गुन मैच करता था हैलोजन के साथ रख गया यह तीसरा उसकी सबसे बड़ी कमी थी तो सवाल वही है लोहा जो की गुनों में कोबाल्ट और निकेल जैसा होता है कि इन पत्तों से बहुत दूर रखा गया यह किसकी कमी थी आप सभी कहेंगे नियूलेंड के ऑक्टेव siapanium को कुछ इस तरीके से ध्यान में रख लेना. NCRT का पॉइंट है आपके लिए राम बान होगा, इन fiance阿onne Torit का पॉइंट है आपके लिए राम बान होगा, यह ध्यान में करता है, वह कहा तक लागू होता है, kilcium तक लागू होता है, bir हिसका जो Bachelor 1 आपके तत्तों के साथ म प्याच नहीं करता है दूसरा जो इसका दोस्त था हम यहां पर लिख दें नूवलेंड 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 पीटी का दोस अब किलियर हो गया होगा हाँ अब ध्यान देंगे इन्होंने बताया कि छपन तक तो भिदमान है और भविस में कोई अन्ता तो नहीं मिलेगा लेकिन मिरे मितर क्या ये संभव हुआ आप कहेंगे बिल्कुल नहीं और जो तीसरा सबसे महत पून था वो क्या कि सर कोबाल्ट और निकेल एक साथ में है और इसको सर कहां रखा गया फ्लूरीन क्लूरीन और ब्रोमीन के साथ जबकि लोहा को इस से अलग कर दिया गया तो ये सर आपका तीसरा था और मिरे मितर ये केबल और केबल हलके तक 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 के लिए लागू हो रहा था ये न्यूलेंड का भी दोस्त था तो ये चीज आप ध्यान में रखेगा आपके एक्जाम के लिए सर इंपोर्टेंट है तो मिरे मितर डॉब्रेनर और न्यूलेंड से स इसके बारे में हम लोग एगर कुछ basic जानकारी molecular करने की जोशिस करें तो सबसे पहले याद रख्येगा कि आपर्द सार्णी की होज किसके द्वरा किया गया किसके द्वारा किया गया मेंडलीप के द्वारा किया गया और मिरो मित्रा आप सभी ये ध्यान में रखना कि अभी तक जो हम लोगों ने प्रियोडिक्टेबल से सम्मादित MCQ पढ़ा वो किसके रिगार्डिंग था आप कहेंगे डॉबराइनर ट्राइड रूल यानि कि डॉ आपर्त और वर्ग में समझाने का प्रियास करा या तक्तों को आपर्त और वर्ग में सजाने का प्रियास करा और मिरो मित्र इसलिए हम लोग क्या कहते हैं कि आपर्त सार्वनी की खोज किसके द्वारा की गई आप सभी याद रखेंगे मेंडलिप के द्वारा की गई और मि प्रिलिफ की जो आबर्थ सार्णी है ये भी किस पर आधारित है तो आप सभी याद रखेंगे तत्वों के परमानु द्रबमान पर ही आधारित है तत्वों के परमानु द्रबमान पर ही बेस्ट है यन की आधारित है तो अगर आपके एकजाम में अगर आपके एकजाम में य अभी क्या नाम लेंगे निव लेंड, डवराइनर, मेंडलीफ इन तीनों का नियम किस पर आधारित है आप कहेंगे गुरुजी परमानु द्रभमान यानिकी एटॉमिक मास पर आधारित अब मिड़मित्र ध्यान में रखिएगा कि आपकी एकजाम में कई बार ये भी सवाल पूछ लिया जाता है कि तत्वों को सबसे पहले आवर्त और वर्क के रूप में सजाने का प्रियास निम्लिकित में से किस बग्यानिक ने किया तो आप सभी याद रखेंगे कि गुरुजी जब आवर्त सार्दनी की खोज मेंडलीफ ने करा और आप कहेंगे मेंडलीफ नह कि मेंडलीफ सहाब किस से प्रियरित थे तो मेंडलीफ सहाब निम्लेंड के ऑक्टेव रूल में बताया था कि अगर तत्वों को उसके बढ़ते वे परमानुद रभमान के करम में एक सिलेगर के आठ तक सजाया जाए तो प्रतेक आठ्वे तत्तों का गुन पहले से मैच कर इस बात से मेंडलीफ सहाब बहुत ही प्रिरित थे और उनको यहाँ पर यह क्लू मिला कि अच्छा जो तत्तों के गुन है वह मतलब रिपीट भी हो रहे हैं यानि कि उसमें आवर्तिता देखने को मिल रही है और इन्हों ने उस पर और ज्यादा रिसर्च करा और मेरे मित् द्यान में रखेंगे कि मेंडलीफ ने जो प्रियोडिक टेबल बनाया उसके लिए इसके लिए इन्हों ने अपना एक नियम दिया था मैं यह बिसिक बात इसलिए बता रहा हूं ताकि कुश्चन करने से पहले आपको कुछ तो मालूम होना चाहिए ध्यान देंगे कि मेंड मेंडलीफ के नियम प्राधारित है तो याद रखेगा इसको हम लोग क्या कहते हैं मेंडलीफ का आबर्त नियम कहते हैं क्या कहते हैं मेंडलीफ का आबर्त नियम कहते हैं मेंडलीफ का आबर्त नियम कहते हैं और मेरे भाई आप सभी यह याद रखेंगे कि मेंडलीफ का आ असायनिक गुन उसके परमानुद्रबमान का आबर्त फलन होता है तो ये चीज आप सभी ध्यान में रखेंगे जब भी मेंडलिप प्रिडिक्टिबल की बात करेंगे कॉमन सा एक और चीज याद रखना कि मेंडलिप के समय जो टोटल एलिमेंट था वो कितना था आप सभी याद रखेंगे मेंडलिप के समय टोटल एलिमेंट जो था वो सर्फ 63 था कितना 63 था अब आप कहेंगे गुरुजी से सम्मदि सवाल कैसे पुछे जाते हैं तो पहला साल आपके सामने यह रहा कुछ सन नंबर 24 पुछा जा रहा है कि मेंडलीप के आबर्थ सारनी का उप्योग करते हुए बेरियम और प्रटेसियम के ऑक्साइडों के लिए सही सुत्र का चयन की सिए एक नजर आप इस पर दोर आएंगे तो यह क्या है आप सभी याद रखना मेंडलीप की आवर्ट सारनी है यहनी कि मेंडलीप की प्रिडिक्टेबल है और मिरे मितर आपको यह ध्यान में रखना होगा कि मेंडलीप के आवर्ट सारनी में टोटल आवर्टों की संख्या कितनी है टोटल आवर्ट की संख्या आप सभी ध्यान में साथ है और मेरे मित्र अगर आपसे सवाल करा जाए कि टोटल वर्ग कितना है तो आप कहेंगे गुर जी आठ दिख रहा है तो ध्यान में रखिएगा आठ पलस एक आपका क्या तो सर जब नॉबल ग्यास की खोज हुई तो मैंडलिफ ने क्या करा कि अपने आपर सारनी में बि वर्ग आठ पलस सुन वर्ग तो एकजाम दृष्टी कौन से टोटल अगर हमसे ये सवाल पूछ लिया जाए कि मैंडलिफ के आबर सारनी में कुल वर्ग कितने थे अभी अगर ये सवाल पूछा जाए तो अभी आप कहेंगे गुर जी टोटल 9 क्यों क्योंकि जिस वक्त या ग्यात कि संख्या थी मैंडलिफ के समय ग्यात कि संख्या आप सभी कहेंगे 63 कितने सर 63 तो उस बक्त के यो ग्यात कि संख्या थी मेरे मित्र वहां तक उन्होंने ये 8 गुरूप में कर दिया डिवाइड लेकिन जब आबर सारनी की अकडिया गैस की खोज हुई तब मेंडलिप साहब ने क्या करा कि अपने टेबल में बिना कोई छेड़ छार किये एक अलग से सुन वर्ग जोड दिया इसलिए हम लोग कहते हैं कि मेंडलिप के आबर्द सारण ने में कुल वर्ग की संख्यां कितनी नौ है और आबर्द की संख्यां कितनी है साथ है अब मेरे में तुर याद रखिएगा कि मेंडलिप साहब का ये मानना था कि किसी एक वर्ग में जो भी पत्त होंगे उसका वैलेंसी जो है वो उसके वर्ग के हिसाब से होगा जैसे की आपके कुश्चन में की बात करी जा रही है कि पोटेसियम और बेरियम के जो आपका ऑक्साइड है उसको मेंडलिप आबर सार्णी के सहता से लिखना है तो according to मेंडलिप प्रोडिक्टेवल आप कहेंगे पोटेसियम गुरुजी वर्ग एक में मिल रहा है पोटेसियम किस में मिल रहा है वर्ग एक में पोटेसियम वर्ग एक में है तो इसकी सहयोजकता आप सभी कहेंगे गुरुजी इसकी सहयोजकता जो है एक ही ही होगी और मिरमित्र जो barium है, यह आपके मेंदलिप के प्रोडिटेवल में कहा है आप सभी कहेंगे गुरुजी वर्ग 2 में है कहां? वर्ग 2 में तो जो आप से सवाल करा जा रहा है कि इसका oxide क्या होगा तो आप कहेंगे गुरुजी इसकी संयोजकता 1 है यहाँ पे इसकी सेयोजक्ता एक है और यहाँ पे बिरियम की सेयोजक्ता कितनी होगी आप सभी कहिएगा आप सभी कहिएगा कि गुरुजी बिरियम की सेयोजक्ता जब वर्ग दो में है तो यह दो होगी और आपसे क्या पुछा जा रहा है पुछा जा रहा है कि बिरियम और पटेसियम के ऑक्साइड के लिए सही सुत्र तो आपको मालूम है कि ऑक्साइड बनेगा तो ऑक्सीजन से अभी क्रिया करेगा और बिरियम और ऑक्सीजन बिरियम का अभी वैलेंसी आपने 2 देखा ऑक्सिजन की वैलेंसी कितनी होती है 2 क्राइस क्रोस करेंगे आप कहेंगे गुरु जी BA2O2 होगा अब मिड़मित्र ये फर्मूला ऐसे तो लिखा जाता नहीं है चुकि ये दोनों सेम नंबर है तो HCF लेंगे और फिटिवाइड करेंगे आप कहेंगे गुरु जी उतना लाग लपिटा करने की जड़त नहीं है ये सीधे BAO बिरियम ऑक्साइड हो साएगा प्रटेसियम की वैलेंसी कितनी गुरु जी प्रटेसियम जो है प्रटेसियम जो है बिरियम और प्रटेसियम के ऑक्साइड के लिए सही सुत्र का चेहन कीजिए आप सभी कहेंगे BAO और K2O मेंडलिब के आबर साएगा हमने क्या सहाता लिया तो सर जिस वर्ग में पाया जा रहा है उसकिसे ने जगता वही थी मेंडलिब के अनुसार तो potassium वर्ग एक में मिल रहा था तो इसकिसे ने जगता 1 आपका बिरियम वर्ग दो में मिल रहा था तो इसकिसे ने जगता कितनी हो गई मिरमित्र ध्यान में रखेंगे कि यह जितने भी तत्यों मेंडलिब साहब ने सजा है थे ये सब के सब किस पर आधारित हैं? आप कहेंगे परमानुद्रभमान पर आधारित हैं और Mandlip Predictable के अनुसार आप सभी को ये ध्यान में रखना होगा कि तत्तो का जो भातिक और रसाइनिक गुन होता है वो किसके आबर्त फालन होता है आप कहेंगे अपने परमानुद रभमान के आबर्त फालन होता है याद रखिएगा कि मेंडलिप ने अपने पिरोडिक टेबल में संक्रमन पत्तों को कहां रखा था समू आठ में रखा था कहां रखा था समू आठ में रखा था याद रखिए का है बता रहे हैं गुरु जी इसलिए की question पूछता है याद रखना याद रखना कि menlip predictable में में आप सभी याद रखेंगे वर्ग को वर्ग को सम्मु बोला जाता था ये चीज ध्यान में रखना चला बहुत ही जरूरी है साथ ही ध्यान देंगे कि में निप सहाब ने जो है वो ज्यादा से ज्यादा hydrogen और oxygen से बने योगी को पर अपना ध्यान के अंधित किया था और इसलिए जो सर उसके hydride और oxide के formula होते थे उसके लिए इन्होंने अपने एक अलग symbol दिया था जिसको R से रिपर्जेंट करते थे और मिरे मित्र जो oxide और hydride है अलग अलग तत्तों के लि क्या जाए कि oxide और hydride के लिए मेंडलिप पीटी में कहां पे symbol परदर्सित है आप कहेंगे मेंडलिप प्रियोडिक टेबल के ऊपर में नेक्स सबाल देख लेना चला question number two आप से पूछा जा रहा है कि मेंडलिप के आबर सार्नी के अनुसार हैलोजन की तरह hydride की अस्थान को नहीं फिक्स कर पाया और यहां पे जो आपको कहा जा रहा है कि मेंडलिप के आबर सार्नी के अनुसार है तो मेंडलिप सहाब यह देख पा रहे थे कि जो हाइड्रोजन के कमपाउंड है वह किसी आनतत्यों के साथ किस रूप में जुर रहे हैं तो मेरे मित्र जिस तरह से आप सभी क्लोरीन के लिए CL2 लिखते हो ब्रोमीन के लिए BR2 लिखते हो और फ्लोरीन के लिए F2 लिखते हो तो आप सभी कहते हो गुरू जी इसमें दो परमानु है तो इसको आम लोग क्या बोलते हैं आप कहते हैं दू परमानुक और यह क्या है त आप कहते हैं, फुलोडीन, क्लोडीन, ब्रोमीन, आयोडीन सब हैलोजन गूरुप के तब हैं, तो याद रखिएगा कि मेंडलिप के आपर सारनिक अनुसार हैलोजन के तरह हाइड्रोजन भी क्या है, आप कहेंगे दू परमानुक, क्या है दू परमानुक यानि की डाय बोलेंगे, एक परमानुक, याद रखेंगे, all the noble gas are the example of monotomic element, all the noble gas, सभी अक्डिया गैस किसके example है, monotomic molecules के example है, और चतुस परमानुक की बात करेंगे, तो मिरे मित्र जो P4 है, ये क्या है, आप सभी कहेंगे गुरुजी ये टेटरा-atomic है, अगला देखिएगा, question number 26 पुछा जा रहा है, कि मेंडलिफ के अनुसार, तत्तों के गुंधर्म, उनके 10 के आवरती फलन होते हैं, बताओ चला, ना बनेगा, क्या कहोगे, कि गुरुजी परमानुक, दरबमान के आवरती फलन होता है, that's why right answer of discussion is option number है, और तो कुछ हमें सोचना नहीं है, अगला सवाल देखन चला, question number 27, तूच दिया, जो मैं बार-बार आपको बता रहा था, कि तत्तों के रसाइनिक गुन का आध्यान करने के लिए, मेंडलिफ ने किन दो तत्तों से बनने वाले योगी कों पर ध्यान के अंदरित किया, आप सभी कहेंगे, hydrogen और oxygen से बनने वाले योगी कों पर ध्या जा रहा है, कि मेंडलिफ की आबर सार्नी की खोज के समय, निम्र में से किस तत्त समों की खोज नहीं हुई थी, मेरे मित्रे क्या कहेंगे आप, कि गुरू जी अभी जस्ट आपने बताया, कि मेंडलिफ जब आबर सार्नी बना रहे थे, तो उस वक्त ग्याद तत्तों की मेंडलिफ ने बजाबते सर अपने आबर सार्नी में कुछ जगह भी छोड़ दिये थे, जब बाद में जाकर के नए तत्तों की खोज हुई तो उस जगह पर वो तत्त आ गये, तो मेंडलिफ सहाब बहुत दूर दर्सी भ्यागती थे, यह दूर की सूचते थे, तो यहाँ सवाल है कि मेंडलिफ के आबर सार्नी की खोज के समय किस तत्तों समों की खोज नहीं हुई थी, तो मिरे में तरम दूस्वक्त ग्याद तत्तों की संख्या जितनी थी, मेंडलिफ ने उसे आठ गुरूप में सजा दिया, लेकिन जैसे ही अकडिया गैस की खोज हुई, किस की से हो जाता सुन होती है, तो भई मीरे जो अकडिय कैस है, हीलियम, नीयोन, नीयोन, आरगन, क्रिप Un, जैनन और बाधन इसकी खोज मेंडिफ के समय में नहीं हुई थी, बहुत बाद हुई, इसलिए में मित्र जो सबाल करा जा रहा है, उसका सрьाई आउनसर आप ठेयंगे गैस हो जाएगा इसी नॉबल गैस को अम लोग क्या कहते हैं उत्कृिस्ट गैस भी कहते हैं तो जो सवाल करा जा रहा है कि आपर सादनी के समय खोज के समय निमन में से किस तत्तु समू की खोज नहीं हुई आप कहेंगे गुरुजी अक्रिया गैस जो उत्कृिस्ट गैस जब इसकी खोज हुई तो मैंलिफ ने क्या करा अपने प्रियोडिक्टेबल में बिना किसी छेर चार के इसके लिए एक अलग से वर्ग बना दिया जिसको किस नाम से जाना जाता है सुन वर्ग के नाम से जाना जाता है याद रखिएगा कि हैलोजन आपको मॉडन जब दो आपको कहां मिलेगा तो आप सभी ध्यान में रखना सर जी ये वर्ग 2 में मिलेगा अगला सवाल देख ली सी कुछ्ष्टन नमबर 29 पूछा जा रहा है कि मेंलिफ के अबर सार्नी में तत्तों के हाइड्राइड और ऑकसाइड के सुत्र किस अस्थान पर लिखे जा कि गुरुजी हिला देंगे option number D को उपर की और क्या किया गया था रखा गया था और मिरे भाई यहां पर आप देख भी रहे हो कि oxide और hydride कहां है सर मेंलिफ predictable में सब से उपर कहां है सब से उपर है तो ये चीज ध्यान में रखनी से का अगला सवाल question number 30 पूछा जा रहा है कि म उनके पुरबर्ती तत्यों के नाम से पहले सब्द एका लगा कर किया गया था एसकेंडियम गेलियम और जर्मेनियम नाइट्रोजन फॉसफोरस और आरसेनिक बोरोन एलुमूनियम और गेलियम कार्बन सिलिकन और जर्मेनियम अभी मैंने क्या बताया कि मेंलिफ साब जो थ हैं और इसके लिए उन्होंने जगह छोड़ती थी और उस वक्त जो उस जगह पर तत्यों मौजूद था या उस वक्त उस नियम के हिसाब से उन्होंने उस तत्यों का प्रिडेक्शन क्या करा था कि आगे जो तत्यों मिलेगा उसको हम लोग एका बोरोन के नाम से जानेंग फिर उन्होंने दूसरे तत्यों के लिए जगह छोड़ी थी जिसके बारे में उसका ये था कि आगे जो तत्यों मिलेगा उसको हम एका एल्मूनियम कह सकते हैं और इसके बाद फिर जो आगे तत्यों मिलेगा उसको हम लोग क्या कहेंगे एका सिलिकॉन कह सकते हैं और मेरे म नया तत्व आपका इसकेंडियूम की खोज हुई सर उसकी प्रोपटीज किस से मैच कर रही है इसकेंडियूम की प्रोपटीज की बात मेंडलिप साहब ने करा था जब फिर से नया तब तो मिला कौन सा गेलियम तो क्या पाया गया कि सर गेलियम की जो प्रोपटीज है वो किस से मैच कर रही है इकका एलमुनियम से मैच कर रही है तो इकका एलमुनियम के जगा किस को ला दिया गया सर गेलियम को ला दिया किया मेंनियम सकु dif strategy अखोई और मेंनियम से पाए गया कि जर्मेँयम के जर्मेँ कि जो परपटी जे वह एक इसलीकौन से भिषा टों अ Cameron केंक्ती तोि कि मैनलीब द्वारा किन तक्तो का नामकरन उसी सम्हों में उनके पुरबर्ति तक्तो के नाम से पहले सब्द एका लगाकर किया गया। टो मेरे मितर ऐसकेंडियम के लिए एका बोरॉन बोला गया। और गेलियम के लिए एक का ऐलुमूनियम, जर्मेनियम के लिए एक का सिलिकॉन, तो आप सभी कहेंगे गुरुजी, राइट आंसर आप दिसकुशन, इस ओपसन नमबर A, सही आंसर क्या होगा, ओपसन नमबर A होगा, और नाइट्रोजन की बात की गई है, आप कहेंगे बिल् आप कहेंगे का बरोने का ऐलुमूनियम, जर्मेन का सिलिकॉन, तो जो हमारा सही करम होगा, आप कहेंगे ऑपसन नमबर A होगा, कारबन आप कहेंगे बिल्कुल नहीं होगा, अगला सवाल देखिएगा, कुस्टन नमबर 31 पुछा जा रहा है, कि मेंडलिप की आबर सादनी 10 में परकासित हुई, 1882, 1852, 1862, क्या कहोगे, गुरुजी ऑपसन नमबर C को लोग किया से, बस याद रख लिजेगा, नोट में ये बात, आपकी एकजाम के लिए हो सकता है, जरूरी, कि मेंडलिप की आबर सादनी, 1872 में कहां परकासित हुई, जर्मन पत्रिका में परकास जो आपका समू था, मेंडलिप आबर सारनी का, उसके सिंस पर, ऑक्साइड और हाइडराइट के सुत्र में, अंग्रेजी का अक्छर आर समू के किसी भी तक्तु को दरसाता था, और सुत्र लिखने के तरीका क्या था, तो मेरे मितर जैसे CH4, ये क्या है, हाइड्रोजन के क इसको हाइड्राइड बोले थे सर मेंडलिप साब ने, और ये कहा था कि ये कार्बन के हाइड्राइड होंगे, और मिरे मितर इसके लिए इन्होंने CH4 को इन्होंने किस तरह से एपरेजेंट करा, तो सर, CH4 मेंडलिप प्रूडिक्टीवल के हिसाब से, रह प्रूर के उसको हम कैसे री पर्जेंट करेंगे आप के समझाया जा रहा है कि जो फंब के सिर्स पर ऑक्साइड और और हड्राइट के सुत्र है उसमें अन्ग्रेजीक अच्छर आर समय के किसे री तत्यू को दर साता है एक सम्मों के सभी तत्तों के जो सुत्र होंगे, सभी तत्तों के जो अक्साइड और हाइड्राइड होंगे, उसके लिए हम लोग क्या रिपर्जेंट करते हैं, सर्फ सिंबॉल आर रिपर्जेंट करते हैं, ये धियान में रखिएगा, आपके एकजाम दृष्टी कौन से important है next, question number 32 पूछा जा रहा है, कि निमन में से किसे मेंडलिप के आबर सार्णी की सीमा के रूप में माना गया था, पहला option है, यहाँ पर ए होगा, कि हाइड्रोजन का छारिया मिर्दा धातों के साथ हैलोजनों के सादरिस और हाइड्रोजनों को कोई बिसिस्ट अस्थान नहीं है, मेंडलिप के आबर सार्णी में भी, अगर आपको बिलीब ना हो, तो आप यहाँ पर गौर फर्माना मिर्मित्र, बात किस की करें, मेंडलिप प्रियोडिक टेबल की करें, तो आप सभी देख पारें कि हाइड्रोजन कहां पितमान है, सर जी, यह हमारे पहले आपर और वर्ग ए में भी दमान है, पहले आबर तो वर्ग ए में भी दमान है, यानि कि पहले समों में भी दमान है, तो आपको यह ध्यान में रखना होगा, कि जो यहाँ पर आप से सवाल करा जा रहा है, जो आपको यहाँ पर सवाल करा जा रहा है, कि निम्न में से किसे मेंडलिप प्राबर सार्णी की सीमा की रूप में माना गया था, तो मेंडलिप साहब हाइड्रोजन का सही अस्थान नहीं निंधारित कर पाए, और मेंडलिप साहब का जो परसप्षन था हाइड्रोजन के बारे में हो था कि यह हालोजन से मैच करता है, यह हालोजन के तरह दूपर सब्सक्राइब सब्सक्राइब मेंलिप के प्रोडिक्टेबल की जो कमिया है उसको नहीं बता रहा है। दूसरा है कि हैडोजन का छार धात्वों के साथ साथ हैलोजन से सद्रिस और हैडोजन को कोई बिस्स अस्थान नहीं दिया गया था। मेरा भाई क्या कहोगे कि गुरू जी ये बात बिल्कुल सत्त कि मेंडलिप के आबर सारनी की ये सबसे बड़ी घामी थी कि वो हैडोजन के जगा को नहीं फिक्स कर पाए। और साथ ही मेंडलिप साब का ये मानना था कि हैडोजन की प्रपटीज हैलोजन से मिल रही है और उसी के तरह ये दूपर मानूख है लेकिन ये जगा ही नहीं फ प्रिक्स नहीं कर पाए तो जो सवाल आपसे करा जा रहा है कि निम्न मेंस से किसे मेंडलिप के आबर सार्णी के सीमा की रूप में माना गया है आप कहेंगे गुरुजी ऑप्सन नमबर भी को नेक्स है हाइडोजन को छारिया मिर्दा धातु नहीं वर एक केता तो छारिया ध और रहेंगे क्जारी हाम मिर्दा धातु की बात की जा री है अब फिर है क्नक्ति नमबर भृसे और हैं मेंडलिप का आभरत नियम अबर सारणी में डैस की इस्थिती का बाक्या नहीं कर सका, याद रखेगा, कि मिनलिप सहाब जब आबर सारनी बनाए, उस वक्त ना तो अक्रिय गैस की खोज हुई थी, और नहीं समस्थानी की खोज हुई थी, क्या होता है सर समस्थानी, आप सबों को मालूम है, कि एक ही तत्व के वैसे पर जा रहा है, कि मिनलिप का आबर सारनी में डैस की स्थिती की बैख्या नहीं कर सका, आप सभी कहेंगे समस्थानी की स्थिती की बैख्या नहीं कर सका, हाइडरोजन को बिशिष्ट अस्थान नहीं दे पाया, यानि कि निस्थित अस्थान नहीं दे पाया, और इसलिए मिरो म आपको चार स्टेटमेंट दिये गए हैं और आपको बताना है कि मेंडलिप के आवर सारनी में हैडोजन को एक निस्चित अस्थान दिया गया था बिलकुल बात गलत है यह सही नहीं है कि सर मेंडलिप के आवर सारनी में हैडोजन को एक निस्चित अस्थान दिया गया था यह बात पुरी तरी से गलत है अस्थान ही नहीं मिला था उस समय तक उतक्रिस्ट गैसों की खोज नहीं हुई थी बिलकुल सही बात है चार धातों की तरह हैलोजन ऑक्सिजन और सलफर के स अभिक्रिया करके समान सुत्र वाला योगिक बनता है बिलकुल सही है मेंडलिप के आवर सारनी में समस्थानी को कोई बिसिस्ट अस्थान नहीं दिया गया था यह बात सही है आपको क्या चूच करना था सही नहीं है सही नहीं कोन है option number A that's why right answer of this question is option number A अगला question number 35 आपसे पूचा जा रहा है कि मेंडलिप के आवर सारनी में समुझ आथ और चौथे आवरत की पहली सरेनी कोन सा तत्त मौजूद नहीं है क्या कहोगे कि ग्रूजी ये मेंडलिप आवर सारनी का आठमा समु है क्या है ये सम्मो आठ है और अगर हम चौथे आबर्थ की बात करेंगे तो पहला आबर्थ, दूसरा आबर्थ, तीसरा आबर्थ स्वारी, यहाँ पे है आपका आबर्थ यहाँ से सुरूर पहला आबर्थ, दूसरा आबर्थ, तीसरा आबर्थ, और चोथा आबर्थ, और इस चोथे आबर्थ में कोन है? आप कहेंगे Ferrous, Cobalt और Nickel. तो सवाल है कि मेंड़िप की आबर्थ सारनी में समो 8 और चोथे आबर्थ की पहली स्रेनी में कोन सा तत्त मौजूद नहीं है? क्या कह आगर ही कर लेना चला इसको, कि मेंडलीफ के आबर्ट सार्णी में, सर आठमे वर्ग के, आठमे समों के चोथे आबर्ट में कौन तत्व मौझूद हैं, आप कहेंगे फेरस, कोबाल्ट और निकेल, कौन से तत्व मौझूद हैं, फेरस, कोबाल्ट और निकेल, मिरमित्र निक से पहले कोन है कोबाल्ट कोबाल्ट से पहले कोन है आप कहेंगे फैर्स अगला सवाल देखलो कोुछन नंबर 36 पुछा जा रहा है कि आबर सारनीका आविस्कार किस ने किया आप कहेंगे गुरुजी दमितरी मेंडलिफ Conkel ने करा कि जब मेंडलीप ने अपना काम शुरू किया था तब कितने तत्यों गया तो थे आप सभी कहेंगे गुरुजी 63 तत्यों गया तो थे कुस्टर नमबर 38 कि मेंडलीप आभधिक सारणी में खोजे न गये तत्यों के लिए अंतराल छोड़ा गया था निम्न में से कौन से तत्यों को बाद में आभधर सारणी में एक अस्थान प्राप्त हुआ आपको मालूम है कि मेंडलीप के आभधर सारणी में जो तत्यों वक्त खोजे नहीं गये थे उसके लिए एक जगा छोड़ी यही थी तो यहाँ चार अप्सन दिये गया है और आध में तक तो जर्मेनियम खोज हुई जिसका सिम्बॉल जी ही है इसकी प्रपटीज किस से मैच करता है आप कहेंगे सिलिकॉन से तो एक का सिलिकॉन आप कहेंगे जर्मेनियम देट स्वाई राइट आंसर आप देस क्विस्टन ओप्सन नमबर ए हो जाएगा अगला सवा कि मैंडलिफ के आबर सार्णी के मैंडलिफ प्रियोडिक्टेबल के ध्यान देंगे इस चीज को कंठागर कर लेंगे चला मैंडलिफ पीटी के मैंडलिफ पीटी के वर्ग आठ वर्ग आठ नहीं लिखते हैं इसको हम समों आठ लिखते हैं मैंडलिफ पीटी के समों आठ ए फेरस, कोबाल्ट और निकेल मौजूद है क्या पुछा जा रहा है कि मेंडलिप के आबर सार्णी में आबर सार्णी तालिका में निकेल से पहले दिखाई देते हैं कोबाल्ट दिखाई देते हैं तो सही आंसर ओप्सन नमबर C हो साएगा पुछ देता कोबाल्ट से पहले दिखाई देते हैं आप कहेंगे लोहा पहले दिखाई देते हैं सबसे बाद में दिखाई देते हैं निकेल देते हैं अगला कुछ्सन नमबर 40 पुछा जा रहा है कि मेंडलिप के आबर सार्णी में आपको समझ में आ रही है, एक बर सर कमेंट करके जरूर बताना, कुश्चन नमबर 41 देख लेना, कहरा है कि निमे मैं से कौन सा तब मैंडरीप के आबर सार्णी में, एक का अलमूनियम की जगह लेता है, मिरे भाई, एक का अलमूनियम, एक गयलन, एक गयलन, इसके लिए ट्र का अलमूनियम, या एक गयलन नहीं, एलमूनियम का गयलन, ऐसे याद रख लो, एलमूनियम का गयलन, त्रिक टो अपने हाथ में है चला, एलमूनियम का गयलन, क्या कहिएगा, कि सर एक पा अलमूनियम किस से मैच कर रहा है, आप कहेंगे, ग्रुजी, गैलियम से, किस से, ग इसके लिए आम लोग एका बरोन कहेंगे और भाई मेरे जर्मेनियम आप कहेगा कि गुरुजी एका सिलिकॉन कहेंगे क्या कहेंगे एका सिलिकॉन कहेंगे तो मेरे मित्र अगर आपको मेंडलिप प्रियोडिक्टेबल के बारे में इतना सा MCQ और जो मैंने बाते बताई है वो मालूम है तो हमें नहीं लगता है कि मेंडलिप प्रिडिक्टेबल का कोई भी सवाल आपको फसाने की कोशिस करेगा अब सवाल यहां पर यह है कि गुरुजी सब्सक्राइब प्रिडिक्टेबल से सवाल कैसे पुछे जाते हैं क्योंकि डॉब्रेनर का तो हमने पढ़ लिया नूलेंड भी पढ़ लिया साथ में मेंडलिप भी पढ़ लिया तो मेरे मित्र ध्यान में रखेगा कि जो आपका आगला टॉपिक है वो क्या है मौसले की आध क्योंकि मेंडलिप एलएंग्यानिक तो ंवड़्ख वर्ग में पिरोमे का प्रियास करा या पर्त और वर्ग में तत् його को सजाने का प्रियास करा लेगिन मेरे मित्र मेंडलिप के आबर सारनी स्थान को निःधारित नहीं driven पारा है मेंडलिप काबर सार्णी हाइडोजन को एक निश्चित अस्थान नहीं दे पाया और मिरमित्र मेंडलिप काबर सार्णी में जो अक्डिया गैस की खोज हुई सरुस को क्या कर दिया गया तो एक अलग गुरूप बना करके रख दिया गया तो मेंडलिप काबर सार्ण में भी बहुत सारी कम्यां थी बहुत हज तक मेंडलीप साहब तत्तों के भातिक और रासाइनिक गुन को उसके परमानुद रभमान से रिरेट कर रहे थे लेकिन समस्थानिक जैसे टर्म जब आए तो मेंडलीप साहब भी वहां में फस्ता हुआ नजर आए तक मिरमित्र कोन आए तो आप सभी ध्यान में रखेंगे सर मौसले आये इनका जो सुद्ध नाम होगा चिला वो क्या है मौसले और मिरमित्र इन्होंने क्या करा सर इन्होंने मेंडलीप का जो अस्त बस्त आबर्त सार्णी था उसको ठीक करने का प्रियास करा और मिरमित्र इन्होंने जो ज्यानिक लागातार कह रहे हैं थे कि डॉब्रेनर, न्यू लेंड और मेंडलिप की तत्तों का गुल उसके परमानु द्रभमान का आबर्त फलन होता है यह ऐसे नहीं होता है अगर हम परमानु द्रभमान को मान के चलेंगे तो फिर समस्थानिक को कभी हम फिक्सी नहीं कर पा कि आधुनिक आबर्सार्णी की खोज किस ने करा आप सभी कहेंगे मौस लेने करा आधुनिक आबर्सार्णी किस पर आधारी थे आप सभी ध्यान में रखना कि आधुनिक आबर्सार्णी जो है वो आधारी थे आपका किस पे आप सभी कहेंगे परमानु संख्या पे आधार तो आप सभी ये ध्यान में रखेंगे कि आधुनिक आबर्त सार्णी के लिए जो आबर्त नियम है उसमें मौसले ने क्या बताया तो आप सभी को याद रखना होगा कि मौसले के अनुसार मौसले के अनुसार अनुसार तत्तों का गुन तत्तों का गुन तत्तों का आप कह सकते हो रसाइनिक गुन रसाइनिक गुन उसके परमानु संख्यां का उसके परमानु संख्यां का परमानु संख्यां का अबर्त फलन होता है परमानु संख्यां का आबर्त फलन होता है और मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि आधुनिक आबर्सार्णी में टोटल कितने आबर्त है आप सभी कि याद रखना कि आधुनिक आबर्सार्णी में टोटल आबर्तों की संख्या साथ है टोटल वर्ण कितने है आप सभी कहेंगे आठारा आधुनिक आबरसादनी में कुल तत्त कितने हैं आप सभी याद रखना कि कुल तत्त की संख्या आपका एक वर्ग आठारा और कुल तत्त की संख्या कितनी हैं आप सभी याद रखेंगे एक सो अठारा अब आप कहेंगे कि गुरुजी हमारे एकज जा रहा है कि आधुनिक आबर्शार्नी में जिंक का अस्थान क्या वर्ग हुझ खाल किया मिन्यू मित्र यह सवाल आपसे साल्ब होगा अभी किसी भी तत्व कर आबर्शार्नी में पि्रियड और गूप निखालने के लिए बताया था, और मुझे उमीद है कि आप सभी ने उस वीडियो को जरूर देखा होगा, अगर आप नहीं देख पाए हैं, तो ध्यान में रखेगा, उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्किप्शन में मैं डाल दूँगा, आप जा करके उसको देख ले और मिरमित्र, अगर हम लोग जिंक के एलेक्ट्रोनिक कन्फिग्रेशन की बात करेंगे, तो आप सभी क्या कहिएगा, कि गुरुजी आरगन तक तो सेम होगा, और उसके बाद क्या होगा, तो आप कहेंगे 4S2 होगा, 4S2 होगा, और साथ में क्या होगा, आप सभी कहेंगे 3 3D 10 होगा, 4S2 और क्या होगा, 3D 10 होगा, अब मिरमित्र आप सभी को मैंने क्या बता था, कि किसी भी तत्तु का अंतिम एलेक्ट्रॉन जिस सबसेल में जाएगा, किसी भी तत्तु का अंतिम एलेक्ट्रॉन जिस सबसेल में जाएगा, सर वो तत्तु जो है, वो आबर सार्णी के उसी ब्लॉक में मिलेगा, जैसे मिरे भाई, आप देख रहे हैं कि जो आपका जिंक है, उसका अंतिम एलेक्ट्रॉन किस में जा रहा है, सर जी D सबसेल में जा है डी सबसेल में जा रहा है जायर सी बात है कि यह जो जिंग है वह आबरशारुनी का क्यों से क्यों से ब्लॉक सेबरकन धालीमेंट है आप सभी केंगे गुरु जी ये डी ब्लॉक का अलीमेंट है भाल का अब आप हिएगा तो यव भी बताया है कि जो आपर सार्णी में D block element होते हैं वो वर्ग 3 से ले करके 12 तक के तत्व होते हैं तो हम ये कैसे decide करेंगे कि जिंग कहां मिलेगा मिरमित्र मैंने आपको बताया है कि अगर कोई तत्व आपर सार्णी के D block का है तो उसकी जो वर्ग संख्या होगी उसकी जो वर् 2 plus D sub cell में मौजूद electron की संख्या तो भाई मिरे आप सभी क्या देख रहे हैं कि जो जिंग है उसके D sub cell में 10 electron मौजूद है और इसका वर्ग संख्या क्या होगा आप कहेंगे गुरु जी 2 plus 10 मतलब ये जिंग हमारे आबर सार्णी के वर्ग 12 में मिलेगा किस में मिलेगा वर्ग 12 में मिलेगा और मिरे मित्र आप सभी configuration से देख पा रहे हैं कि electron जो है वो चौथे कक्षा की और भी जा रहा है मिरे मित्र चौथे कक्षा में जा रहा है तब तो चौथे कक्षा के पहले कक्षा में दो electron भरा हुआ है आप सभी कहेंगे कि गुरु जी जिंक में चार कक्षा है, तो हम ये कहा सकते हैं कि जिंक चौथे आबर्त में होगा, क्यूं? क्योंकि किसी भी परमानू में जितनी कक्षा होती है, सर वो परमानू आबर्त के उतने ही आबर्त में पाये जाते हैं, सर जिंक में चार कक्षा है तो ये चौथे आबर्त में देना क्या कहिएगा आबर्थ पर्मानों में उपस्तित कुलकच्छा की संख्या होगी जबकि वर्ग तो इसके लिए मैंने रूल आपको भताया ही है अगला सवाल देखिएगा कुस्टन नमबर 43 आप से पूछा जा रहा है कि समान समू के इन में से किस तत्व यूग्म के तत तो समान रसानिक गुन धर्म परदर्शित करते हैं समान समू के ध्यान में रखिएगा कि अगर हम लोग आबर्थ की बात करते हैं तो इसी को इंगलिस में हम लोग क्या कहते हैं पिरियड कहते हैं और मेरे भाई आबर्थ सार्णी में जो 36 रेखा है आपको इस तरह से दिख या आप को यह ध्यान में रखना होगा कि किसी एक समू में जितने भी तत्व मौजूद होते हैं, उन सभी में क्या होती है, सर। कहेंगे सर समानता होती है या आप yuk agric किसी एक समों में मवजुद सभी ततों की जो सेयों जी electron होती है वो समान होती है सवाल आप से ये है कि समान अजब से इन मैं से किस तत युगम के ततनो समान रसानी गुंधर्म प्रधरसित करते हैं पहला मेरे मित्र ऑप्शन क्या है आपका लीथियम और फिर क्या है क्रिप्टन क्या कहिएगा कि गुरुजी लीथियम तो हमारा धातू में आ जाएगा जब कि हम लोग बात अगर करेंगे नॉबल गैस अलिमेंट की तो वहाँ पर क्या कहेंगे कि हीलियम नियन आरगें तो अमारा अकरिया ग्यास हो जाएगा तो इस दोनों में तो कोई मैचि नहीं होगा कर्बन और क्या मारा क्या है और क्लोरीं जो है आपका आधिस नहीं वारा हा suppose決 खोजी क sculpt कि प्रपटीज को ही गरहन करता है, लेकिन दोनों में अंतर क्या है, कि carbon के अंदर catination properties होती है, और carbon आपको कहां मिलता है, आप सभी कहते हैं, कि गुरू जी जो carbon है, ये हमको वर्ग 14 में मिलता है, जब कि क्लोरीन हमको वर्ग 17 में मिलता है, तो कहीं से भी इसमें समानता नहीं हो नाइट्रोजन का जो कन्फिग्रेशन होगा वो क्या होगा दो और पांच और जो फास्पोरस है इसका कन्फिग्रेशन क्या होगा दो आठ पांच दोनों में समानता क्या है तो गुरु जी इसके बायतम कक्षा में पांच एलेक्ट्रोन इसके बायतम कक्षा में पांच एलेक नैट्रोजन ख्योंत गायंiet Yoga भूख सबाषब बूख में इसलिए सही जैसर से नम्बाइ जो नेशसे हो आई भूग साई हो गह से चैन उजा भूप केशने हैं 1s2, 2s2 और 2p3 दूदू 4, 3, 7 क्या कहिए गुरू जी P block element है क्या है P block element है और P block element का जो work है वो कैसे निकलेगा तो आप कहेंगे सहियों जी electron plus 10 सहियों जी electron 5 तो ये किसमें होगा आप कहेंगे 5 plus 10 15 में तो work 15 क्या है आप कहिएगा work 15 जो है गुरू जी वो nitrogen family है क्या है nitrogen family है और nitrogen family को nitrogen family को हम लोग क्या कहते है nictogen कहते है याद रखना ये चीज nitrogen family को क्या कहते है nictogen कहते है ये याद रखेंगे आप सभी और phosphorus की बात करेंगे चिला तो आप सभी 1s2, 2s2 और क्या कहिएगा गुरु जी 2P6 हो जाएगा ध्यान देंगे 2, 2, 4 और 6, 4 आप कहेंगे 10 हो गया और इसके बाद मेरे मित्र 3S2 होगा और फिर क्या होगा 3P3 होगा 2, 2, 4, 6, 4, 10, 2, 12, 3, 15 सर लास्ट एलेक्टरन P सबसेल में जारा P ब्लोक एलिमेंट होगा और हम क्या कहेंगे सियोजी एलेक्टरन 5 है 10, 5, 15 ये भी वर्ग 15 में ही मिलेगा तो मिरे मित्र आप सबी हमेशा ध्यान में रखेगा ऐसे सवाल पूछे जाएंगे और जरूरी नहीं है कि ये सवाल आपको याद रहे आपको solve करने आना चाहिए concept आपका clear होना चाहिए next सवाल देखिए question number 44 पूछा जा रहा है आपसे बराही सरल सा सवाल कि हेनरी मौसले के अनुसार किसी तत्तो का इनमें से कौन सा गुन उसके दरबमान से अधिक मौलिक गुन है याद रखिए बिभी आई है सवाल सभी बैग्यानिक तत्तों के परमानुद्रबमान के पीछे परे थे लेकिन मौसले सहाब आए और अच्छानक से जज़बात बदल दिये इन्होंने क्या बताया कि कि किसी भी तत्तो का सबसे मौलिक गुन उसका परमानुकरमांक है साधनी के कि समू में रखा गया है छिला जी याद रखेंगे कि सत्रह में एक मैं की क्या कहते है्थार में को अम्नों क्या क्या नि笑 रृप के the कि आबर सार्णी का 16 हमा समू है इसको हम लोग क्या कहते हैं याद रखेगा चाल को जेंस कहते हैं क्या कहते हैं चाल को जेंस कहते हैं तो ये चीज भी आप सभी ध्यान में रखेंगे मिड़े में तरी याद रखिएगा कि चाल को जेंस को ही हम लोग क्या कहते हैं ऑक्सीजन और याद रखेंगे कि आपरसार्णी के किस ग्रूप को oxygen अप्सीजन फैमली बोला जाता है आप सबी कहेंगे गुरू जी आपरसार्णी के group 16 को oxygen फैमली बोला जाता है या फिर इसी को चालकोजन फैमली बोला जाता है निक्स्ट सवाल देखिएगा, कुछ्सर नंबर 46 आप से पुछा जा रहा है, कि निम्र में से कौन सा तत्व आधुनिक अबर्सार्दी के सम्हों 11 से संबंदित नहीं है, मेरे मित्रे याद रखेंगे, कि ये आपका सोना, चान्दी और कॉपर, ये तीनों कहां मिल जाएंगे सर आभर्सार्दी के वर्ग 11 में मिल जाएंगे, जबकी मिरे मित्र, ये हजजी आपको कहां मिलेंगे, याद रखेंगे, ये ग्रूप 12 में मिलेगा, तो जो सवाल आप से करा जा रहा है, कि निम्र मेंसे कौन सा तत्व आधुनिक अबर्सार्दी के सम्हों 11 से संबंदित न नहीं है याद रखिएगा मेरे मित्र मरकरी कहां मिलेगा आप सभी कहेंगे गुरुजी ये वर्ग बारा में मिलेगा और ध्यान में रखिएगा कि वर्ग तीन से ले करके वर्ग तीन से ले करके बारा तक के तत्व वर्ग तीन से ले करके बारा तक के जो तत्व होते हैं उसक पूछा जा रहा है कि आधुनिक आबर सार्नी में सम्मु दो बाले तत्तु को डैस भी कहा साता है। और मिरो मित्र याद रखेंगे आप सभी इस्पिसल हिंड के रूप में कि वर्ग एक एबम दो तथा तेरा सत्रा वाले सत्रा वाले तत्तो समान तत्तो या परतिनिधी तत्तो कहलाते हैं ये चीज भी ध्यान में रखिएगा। अगला अच्छा इसका आंसर क्या हो जाएगा मिरो मित्र समोह टू की बात की जा रही है। आप कहेंगे चारीय मिर्दा धातू हो जाएगा। क्या कहिएगा कि गुरुजी हमको प्रोटोन से मतलब है। का है क्योंकि हमको मालूम है कि आबार्त और गुरूप हम तभी निकाल पाएंगे जब हमको परमानु संख्या मालूम हो। और मिर्दा परमानु संख्या को Z से रिपरजेंट करते हैं और यह किस के बराबर होता है आप कहते हैं प्रोटोन की संख्या के बराबर होता है। अब इस तत्व में 16 प्रोटोन हैं तो आप सभी क्या कहिएगा कि गुरुजी जो तत्व है हमारा X इसकी परमानु संख्या कितनी है 16, electronic configuration कक्छा आधार पर आप कहेंगे 2, 8, 6 होगा, total कक्छा 3 है तो मिरे मित्र ये कितने आबर्त में होंगे, आप कहेंगे तीसरे आबर्त में होंगे, कितने आबर्त में, तीसरे आबर्त में configuration लिखेंगे चला, इसका sub-cell के base पर 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, और क्या होगा, आप कहेंगे 2, 2, 4, 6, 10, 12, 12, 12, 14 आपका हो गया अब मिरे मित्र, ये कहा जाएगा, आप कहेंगे 3p2 हो जाएगा, 4, 6, 10, 12, 12, 14, अच्छा यहाँ पर 4 नहीं होगा, 12, 4, 16, 3p4 हो जाएगा, क्या होगा, 3p4 हो जाएगा, 4, 6, 10, 12, 4, 16, पी ब्लोक एलिमेंट है, आप कहेंगा, बिल्कुल, तो मिरे मित्र, आप सभी बताओ पी ब्लोक एलिमेंट है, तो इसका वर्ग कैसे निधारन करेंगे, तो आप सभी कहेंगे संयोजी एलेक्टरोन पलस 10, संयोजी एलेक्टरोन 6 है, तो वर्ग की संख्या, आप कहेंगे 6 पलस 10, किस वर्ग में होगा, आप कहेंगे 16 में वर्ग में होगा, किस वर्ग में होगा सोलह में वर्ग में होगा और भाई मेरे बताओ आप कि आपका ऐसा कौन सा तत्त है जिसकी परमानु संख्या सोलह होता है नीचे कमेंट करके जरूरू बताओ सर तो आप बतादो कि सही आंसर आप सभी कहेंगे कि गुरूजी जिस तत्त एक्स की बात की जा रही है वो हमारे आबर्ट सार्णी के तीसरे आबर्ट और सोलह में सम्हों में मिलेगा इसलिए सही आंसर हमारा option number D हो जाएगा नेक्स सवाल question number 50 पुछा जा रहा है कि आधुनिक आबर्ट सार्णी में एक सम्हों में मौझूद तक्तों में 10 की संख्या समान होती है कोसों, प्रेटोन, एलेक्टरोन, सहयोजी एलेक्टरोन याद रखिएगा कि आबर्ट सार्णी के किसी भी एक वर्ग में मौझूद जितने भी तक्त्त होंगे इन सभी की जो सर संयोजी एलेक्टरॉन होगी, जो संयोजी एलेक्टरॉन की संखियां होगी, आप क्या कहेंगे, गुरु जी भराबर होगी, क्या होगी, भराबर होगी, यानि की समान होगी, अगला सवाल देखिएगा, question number 51 आपसे पूछा जा रहा है, कि निमलिखित में से क समू 17 वर्ग सत्रा आप कहिएगा हैलोजन होगा और समू 18 ताक्रिये गयास हो गया समू 2 छारिय मिर्दा तत्तो तो बिड़े मितर सही आंसर आप्सन नमपर पी अगला कुछ्सन नमपर बावन पुछा जा रहा है कि आधुनिक आबर सारनी के समू 2 में तत्तों की सियोजकता क के तत्तों आबरत सहरनी के वर्ग 1 के तत्तों आबरत सहरनी के किस ब्लॉक में मिलेंगे पीटी में एस ब्लॉक में मिलेंगे कहां मिलेंगे एस ब्लॉक में मिलेंगे और मिरे भाई आप सबों को ध्यान में रखना होगा कि जो एस ब्लॉक तत्तों की एस ब्लॉक तत्तों का वर्ग निर्धानन होता है, वो किस से होता है? तो Sir, इसके संयों जी एलेक्टरोन से होता है, अब आप सभी ध्यान देना कि वर्ग समू का कोई टक लेते हैं हम लोग, जैसे मैगनेसियम की बात करते हैं, तो मैगनेसियम का जो अटॉमिक नंबर है, वो पा रहा है configuration लिखेंगे तो हम सभी कहेंगे कि गुरुजी ये 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 होगा और क्या है कि 2,2,4 और 6,4,10 दुबारा सर लास्ट electron S में जा रहा है इसलिए magnesium S block element होगा और इसका संयोजी electron आपके येगा 2 तो S block element का वर्ग निरधारन उसके संयोजी electron के दोरा हो जाता है S block element जो भी होगे उसके अंतिम कक्छा में जितना electron बचेगा यानि कि उसकी जो संयोजी electron की संख्या होगी वही उसकी वर्ग की संख्या होगी तो magnesium आबर सारनी के वर्ग 2 में मिलेगा sodium मेरे मित्र atomic number 11 होता है 1s2, 2s2, 2p6 और क्या कहिएगा 3s1 अब इसमें आप देख रहे हैं कि last electron S sub cell में गया यह S block element है और इसका अगर हम लोग कच्छा आधारिक configuration निकालेंगे तो 2 art 1 हो जाएगा तो क्या कहोगे कि गुरुजी इसका संयोजी electron 1 है इसलिए sodium आबर सारनी के वर्ग 1 में मिलेगा तो कह र होगी क्यों क्यों क्योंकि जितने भी धातों होंगे जितने भी धातों होंगे उसकी संयोजक्ता किसके बराबर होती है आप सभी गहते हैं संयोजी electron के बराबर क्यों क्यों क्योंकि मेरे में तर जो धातों होते हैं वो electron को loss करते हैं और धातू के बाहतम कक्छा में या तो ए valency of the metal is, valency of the metal is the valence electron of the metal, मतलब धात्वों की संयोजक्ता, उसकी संयोजी एलेक्ट्रोन की संख्या होती है, next, question number 53, पुछा जा रहा है, कि निवन में से कौन सा समु, सुन संयोजक्ता को निरुपित करता है, वर्ग अठारा किसको निरुपित करेगा चिला, आप कहेंगे सुन संयोजक्ता को, अगला सवाल देख लीजिए, question number 54, पुछा जा रहा है, कि बरतमान में ग्याद तत्तों की कुल संख्या कितनी है, क्या कहेंगे, सर जी ग्याद तत्तों की कुल संख्या 108, next, question number 55, कि इन में से किस तत्त में तीन कोस और दो संयोजी एलेक्ट्रोन होते है, magnesium का atomic number, आप सभी कहेंगे, गुरु जी अभी ज़स देखा है, कि 12 होता है, 2-8-2 होगा, chlorine का, सर 17 होता है, तो 2-8-7 होगा, सर silicon का, 14 होता है, तो 2-8-4 होगा, और phosphorus का 15 होता है, तो atomic number 2-8-5 होगा, क्या रहा है, तीन कोस और दो संयोजी एलेक्ट्रोन, तो तीन कोस्ट किसमें है, सर जी तीन कोस्ट तो सम में है, लेकिन सहीं जी एलेक्ट्रॉन दो केवल और केवल मैगनेसियम का है, तो सही आंसर हमारा, आप कहेंगे गुरुजी मैगनेसियम हो जाएगा, नेक्स्ट, कुस्टन नमबर 56 पुछा जा रहा है, कि इनमें से कौन सा आधुनिक आबर्त नियम है, तत्तों के गुन उनके कवथनां के आबर्त फलन होते हैं, बिल्कुल नहीं, तत्तों के गुन उनके गलनां के आबर्त फलन होते हैं, बिल्कुल सही है, और मिरमितर अभी जस्ट मैंने आपको बताया, कि जब भी हम आधुनिक आबर्त नियम की बात करेंगे तो मौसले द्वारा जो statement दिया गया है उसको follow करेंगे मौसले ने क्या बताया मौसले ने बताया कि तत्वों का जो रसाइनिक गुन होता है या गुन होता है वो उसके पर्मानु संख्या का आबर्त फलन होता है किसके परमानु संख्या का, चौथे में क्या है, तत्तों के गुन, उनके परमानु द्रमान का आबर्थ फलन होता है, अगर मेंडलीप किसे संबंदित सबाल रहता, तब आंसर हमारा option number D होता, लेकिन बात आधुनिक आबर्थ सार्निकी की जा रही है, तो सही answer option number C हो जाएगा, next question number 57 आप से पुछा जा रहा है, कि आधुनिक आबर्थ सार्नि में टेलूरियम परमानु कर्मान का बावन, डैस परमानु कर्मान का वाले तत्तों से घिरा हुआ है, ऐसे question special होते हैं, और इसके लिए मेरे में तो कोई concept ही नहीं है, अगर हम आपको सीदे सीदे कहां लेकर के च चलें, सर, लेकर के चलें हम आपको, लेकर के चलें अगर हम आपको predictable पे तो थोड़ा सा ध्यान दीजेगा, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजेगा, predictable डाउनलोड नहीं हुआ, क्या, एक मिनट, एक मिनट, डाउनलोड तो हुआ है, लेकिन वो होगा यहाँ, ध्यान दीज तो आप सभी अगर गौर फर्माएंगे इस modern predictable पे तो आप सभी देखेंगे आप सभी देखेंगे कि टेलूरियम जिसका परमानुसंख्यां कितना है बाबन है वो आपका यहाँ पे है अब इसके इधार iodine 35 है और इसके इधार antimony क्या बन है उपर जो है आपका SC 34 और नीचे polynium चोड़ा सी तो यह सवाल पुछने का क्या logic था railway का हमें तो पता ही नहीं चल रहा है कि कोई भी बच्चा इसको कैसे समझ पाएगा लेकिन railway ने पूछा है तो जबाब तो देना परेगा तो मिरे मित्र ध्यान रखेंगे कि जो मैं आपको कहता हूँ कि 2-3 सवाल माइनस क परके चलो वो ऐसे ही सवाल होते हैं तो आप सभी यह याद रखिएगा कि according to question जो हमारा टेलूरियम है यह उपर में अटॉमिक नंबर 34 से घिरा हुआ है सर राइट साइड में यह अटॉमिक नंबर 53 से घिरा हुआ है और लेप्र साइड में यह अटॉमिक नंबर 51 से घिरा हुआ है और नीचे में यह अटॉमिक नंबर 84 से घिरा हुआ है तो क्या कहिएगा कि गुरुजी जो पूछा जा रहा है उसका सही करम 34, 51, 53 और 84 हो जाएगा देख लिए कहां पे है आप कहेंगे इसमें 33, 50, 53, 83 है नहीं होगा 35, 51, 54 है नहीं होगा यह नहीं होगा Sir, right answer of this question is option number B, special case में इसको ध्यान में रखिएगा Next question देखिएगा, question number 58 कि इन में से कौन सत्त आधुनिक आवर्त सारनी के आवर्त 3 से संबंदित नहीं है देखना चला, यहाँ पे sulfur की बात की जा रही है, atomic number 286, कक्षा 3, तो आप कहेंगे गुरुजी यह तीसरे आवर्त में होगा Aluminium भी 283, तीसरे आवर्त में होगा, Argon 288, तीसरे आवर्त में होगा, Germanium सर तीसरे आवर्त में नहीं है तो सही answer हमारा option number A हो साएगा Next, question number 59 पुछा जा रहा है, कि आधुनी का अबर सादनी में phosphorus को 10 में रखा गया है आप सभी क्या कहेंगे, कि गुरुजी phosphorus का atomic number 15 होता है, और 285, हम कहते हैं सर यह P block element है जाइर सी बात है कि कहां मिलेगा, सर पंद्रह में गुरूप में मिलेगा, यानि कि phosphorus हमको वर्ग 15 में मिलेगा और इसमें 3 कक्षा है, तो सर यह तीसरे period में मिलेगा, third period में मिलेगा तो देख लीजिए, कहां पे है आपका, सर जी पहली option में है, 15 में सम्मूँ और तीसरे आपर, तो right answer of this question, option number A हो साएगा अगला सवाल देखिएगा, question number 60 पुछा जा रहा है, कि आधुनिक आबर सारनी में निमलिकित में से किस सम्मूँ में कोई धात्विक तत्व नहीं है याद रखिएगा, कि मेरे मित्र आधुनिक आबर सारनी का, जो आपका वर्ग सत्र है, इसमें कोई भी धात्व वाले तत्व नहीं है, इसलिए सही answer आपका option number A हो साएगा जबकि मेरे मित्र अन्न की बात करें, 14, 15, 16, तो इन सभी में आपको कोई नो कोई metal जरूर देखने को मिल जाता है नेक्स्ट, question number 61, पुछा जा रहा है, कि carbon किस समों और आबर्थ में मौझूद है, carbon के atomic number कितना चला, 6, तो क्या कहिएगा, गुरू जी 2 और 4, पोटल इसका जो कक्छा होगा, वो क्या होगा, आप कहेंगे 2, तो ये कितने आबर्थ में जाएगा, तो आप कहिएगा, ये P-block element है, तो P-block element का valency है, पलस 10, तो आबर्थ सारनी के ये वर्ग 14 में देखने को मिलेगा, तो भाई मिड़े, आपका जहां पे भी समू 14 और आबर्थ 2 है, वही आपकी इस question का सही answer है, अगला सवाल देख लो चिला, question number 62, पुछा जा रहा है, निमलिखित को सुमेलित क ये यहां पे दिये गए है, और आपको सुमेलित करना है, क्या कहिएगा, कि खोजे गए कूल तत्तों की संख्या, 118, प्राकिर्तिक रूप से उपलब दता, 94, परियोग साला में प्रक्रियों के माध्यम से खोजे गए तता, तो 24 आपका, तो 1 के साथ कोन मैच कर रहा है, C, C, 2, A, 3, B, कहां है, C, 2, A, 3, B, Option number D is the right answer of this question, अगला सवाल मेरे मित्र, कुछसर नमबर 63 पुछा जा रहा है, कि सोडियम, मैगनेसियम, अलुमूनियम, सिलिकन, फास्पोरस, सल्फर, क्लोरीन, आरगन, आधुनिक आबरसादनी के डैस आबर्त से संबंदित है, मेरे मित्र, यह जब इतने सारे तत्तो की बात एक साथ की जा रही है, तो हम किसी एक तत्तो का निकाल लेते हैं, कि यह किस आबर्त में है, मां कि सौप निकल जाएगा, आप कहेगा, गुरुजी, सोडियम का अगर हम लोग बात करेंगे, तो अटमिक नमबर 11 होता है, दो आठ एक हो जा तो आठ पांच ती से यह बात में, मतलब all the elements are belongs to the third period of the predictable, that's why right answer of this question is option number C, सही answer क्या होगा, option number C हो साएगा, next, question number 64 आप से पूछा जा रहा है, कि संक्रमन तत्तो क्या होते हैं, तो याद रखिएगा, यह वैसे तत्तो होते हैं, जिसका बायतम दो कोस क्या होता है, खाली होता है, तो याद रखिएगा, कि संक्रमन तत्तो पहले तो हम लोग किसको बोलते हैं, तो अबर सार्नी में, अबर सार्नी में, वर्ग 3 से लेकर, वर्ग 3 से लेकर, जो 12 तक के तत्तो होते हैं, वो संक्रमन तत्तो क्या लाते हैं, और मिरे मित्र आपको यह ध्यान में रखना होगा जैसे अगर हम बात करते हैं एसकेंडियम की तो एक इस होता है और मेरे मित्र इसका जो कन्फिग्रेशन लिखते हैं वो आरगन क्या लिखते हैं आरगन तो आठारा तक तो सेम है अब उसके बाद हम लोग क्या लिखते है per sie through 3d1 आरगन तो मिरे मित्र आप सब्सक्रमन ततो क्या होते हैं वह वह तक जिन्के दो सब्सें बारी सेल अधूरे होते हैं बिल्कुल सही है वत वादत्तु जिनमें धातु और गरधातु दोनों के गुन होते हैं, बिल्कुल नहीं, इनमें सबसे बारी सेल में आठ एलेक्ट्रोन होते हैं, बिल्कुल नहीं, वादत्तु जिनके तीन सबसे बारी सेल अधूरे होते हैं, आप सभी कहेंगे कि गुरुजी अधूरे होते हैं अधूरे होते हैं, ठीक है, अब मिरमित्रे ये ध्यान में रखेगा आप सभी, कि संक्रमन पत्व जो होते हैं, इसी को हम लोग इंगलिस में क्या कहते हैं, ट्रांजिसन एलिमेंट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ट्रांजिसन एलिमेंट बोलते हैं, और ये सब के सब धातू हो Question No. 65 पुछा जा रहा है कि आधुनिक आबरसार्णी में पहला धातु तत्तो क्या है आप सभी के इंगरुजी कई बार याद की है लिथियम जो है वो पहला धातु तत्तो है और मिरे मित्र आप सभी क्या कहेंगे जो हाइडोजन है वो आधुनिक आबरसार्णी के बाएं धातु के साथ रखा गया तो गैर धात्विक तत्तो एक मातर गैर धात्विक तत्तो जो बाएं साइड में रखा हुआ आपरसार्णी में आप कहेंगे हाइडोजन नेक्स्ट गुष्टर नमबर 66 पूछा जा रहा है कि दिये गए कथनों में से कौन सा सही है दूसरे समू के तत्तो को छार धातु कहा जाता है नहीं दूसरे समू के तत्तो को छार मिर्दा धातु कहते है पहले समू के तत्तो को छार मिर्दा धातु कहते है ये भी गलत है 17 में समू के तत्तो को हैलोजन कहते है ये बात बिल्कुल सही है तो केबल और केबल आपका कौन सही है सर स्टे संक्रमन तत्तों की एक बिसेस्ता नहीं है। तो यह हमारा जो कहा जा रहा है कि यह सभी वायू है तो वायू का तात्पर जी यहां गैस से हैं लेकिन यह धातु है तो आप कहेंगे गुरू जी यह बिसेस्ता नहीं है। बहुत सारे छात्रों को इसमें confusion होता है। ठीक अब मेरे भाई इस एप ब्लॉक एलिमेंट को हम लोग क्या कहते हैं। इनर ट्रांजीशन एलिमेंट यानि की आंतरिक संक्रमंतत। और ये लेंटनाइड और एक्टनाइड आपको हमेशा कहां मिलेंगे आबर सरनिके। वर्ग तीन में मिलेंगे। कहां मिलेंगे वर्ग तीन में मिलेंगे। मिलेंगे याद रहएगा लेंटनाइड शरीज जो है लेंटनाइड स्रीज जो है उसमें जो तत्तों स्टार्ट होते हैं कहां से सीरियम से और खटन कहां पर होते हैं। UTCM पे यानि कि मिरमित्र आप सभी ये कह सकते हो कि परमानु संख्या अठावन से लेकर के 71 तक के जो तत्तों होते हैं वो लेंधनाइड स्रीज के तत्तों कहलाते हैं और अगर हम एक्टिनाइड स्रीज की बात करते हैं तो मिरमित्र आप सभी ध्यान में रखना कि परमानु स संख्या 90 से लेकर के 103 तक के जो तत्तो होते हैं वो एक्टनाइड स्रीज के तत्तो कहलाते हैं यहाँ पर एक्टनाइड की परमानु संख्या की बात की गई है तो आप सभी कहेंगे गुरू जी 90 से 103 हो जाएगा लेंफनाइड की बात की जाती हम कहतें सर 58 से 71 हो जाता कौन नेक्स्ट सवाल देखिएगा कुस्टन नंबर 69 कि तीसरे आवर्थ के तत्तों में कक्छा की संख्या आप कहेंगे गुरू जी 3 तो राइट आंसर आप दिस कुस्टन इस ओप्सन नंबर D नेक्स्ट कुस्टन नंबर 70 पूछा जा रहा है कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन को समानता किस नाम से जाना जाता है आप सभी कहेंगे गुरू जी हेलो जन से जाना जाता है और इसको हम लोग हेलो गुरू भी भोलते हैं बादमा की संक्रमन तत्त आप कहेंगे वर्ग 3 से 12, एक्टिनाइट स्रेनी आप कहेंगा 90 से 103 नेक्स्ट है कुस्टन नंबर 71 कि चार पत्तो के परमानु करमांग निम्न नुसार है फ्लोरीन का 9, फस्पोरस का 15, क्लोरीन का 17 और आरगन का 18 निम्न में से कौन से 2 तत्त रसाइनिक रूप से समान होगे क्या कहिएगा कि गुरू जी इसमें से जो भी तत्त समान वर्ग में पाया जाएगा वो रसाइनिक रूप से समान होगा अब आप देख रहे हैं कि फ्लोरीन 9 है और फस्पोरस 15 है तो क्या इस दोनों में कोई समानता होगी? आप कहेंगे कि फुलोरीन का अटमिक नमबर 9, तो configuration 2 7, फॉसफोरस का 15, तो configuration 285 और मेरे मितर कुलोरीन का 17, तो configuration 287 हो जायगा, आरगन 18, आप कहेंगे 288 हो जायगा, 288 हो जायगा. अब आरगन तो अकरियें गैस हैं, ये किसी के साथ मैची नहीं करेगा तो आरगन वला आपसन तो हटा ही दीजी चिला जी कोई इस पर डिसकसन ही नहीं करना है अब दूसरा कि जो हमारा फ्लोरीन है ये क्या है आप कहेंगे हेलो जनतत्त है क्लोरीन हेलो गुरूप है तो मेरे मित्र क्या कहोगे कि गुरू जी फ्लोरीन और क्लोरीन जो है इसके रसाइनी गुन समान होंगे क्यों क्यों क्योंकि ये आबर सार्णी के वर्ग सत्रह में होंगे अब मेरे मित्र इसकी समय जगता की बात करेंगे तो आप कहेंगे कि गुरू जी फ्लोरीन एक हो जाएगा अस्थाई हो जाएगा प्लोरीन एक एलेक्ट्रोन गरहन करेगा तो क्या होगा इसके बातम कक्छा माथ एलेक्ट्रोन यह अस्थाई हो जाएगा तो क्या कहिएगा फ्लोरीन और क्लोरीन आबर सार्दनी के वर्ग सत्रह में मिलेगा और इसलिए इसकी जो रसानिक प्रोपटीज होंगे वो क्या होंगे समान होंगे नेक्स्ट कुर्सन नमबर सेवेंटीटू कि आधुनिक आबरसारनी की तीसरी अबधी और आठमें सबूं में रखी गई नॉबल गैस का नाम बताएं यहां पर सिर्फ एक का पुछा किया आप सभी ध्यान में रखना कि नॉबल गैस कितने हैं आप कहेंगे गुरू जी हम लोग को जो याद रहता ऐसे हैं तो साथ लेकिन हम लोग हीलियम नियन आरगन क्रिप्टन जैनन और रेडन के रूप में या क्या है कि तीसरी अबधी और आठ में समू में रखी गई नॉबल गैस का नाम बताएं मेरे भाई तीसरी अबधी में कौन रखा हुआ है आप सभी कहेंगे गुरू जी आरगन रखा हुआ है इसलिए सही आंसर ऑप्सन नंबर डी हो जाएगा अब अगर हमसे पूछ लिया कि चोथा जाता कि चौपी अबधी में तो हम क्या कहते है गुरू जी किरिप्टन तयुम में हम कहते सिन याद रखेंगे कि आबार सार्णी में सात अबर्थ है और प्रतेक आबरत का अंतिमत अकडियेगा GABY कुछ में से ऐसे सवाल पूछे जाते हैं, इसके लिए बस एक नंबर स्रीज याद रखना है, 2, 8, 8, 18, 18, 32, 32, total 7 आवर्थ को बता रहा है, सर ये पहले है, तो 1 आवर्थ को बता रहा है, ये दूसरे आवर्थ को बता रहा है, तीसरे आवर्थ को बता रहा है, चौते आवर्थ को बता रहा है, पांच में आवर्थ को बता रहा है, छटे आवर्थ को बता रहा है, सर सात मे आवर्थ को बता रहा है तो मेरे भाई आप से पूछा जा रहा है कि आवर्थ साधनी के कौन से दो आवर्थ में आठ तत्त मौझूद हैं सर दो और तीन में क्या है आठ तत्त मौझूद तो राइट आंसर आपका option number D हो साएगा अगर हम से पूछ देता कि चतुर्थ और अगला सवाल देख ली सिए question number 74 कि हेंडरी मौसले की आधुनिक आवर्थ सार्नी के संदर्व में निवन में से क्या सही नहीं है पहला है कि हर आवर्थ के अंतिम्तत्त में आठ स्योजक एलेक्ट्रोन होने हैं सिभाई हिलियम के जिसमें दो होते हैं बिल्कुल सही है अभी मैंने आपको बताया कि आवर्थ सार्नी में तोटल साथ आवर्थ है और प्रत्यक आवर्थ का अन्तिम्तत्त्त अक्रिये गैस है तो आक्रिये गैस में एक अपका हिलियम ही ऐसा है जिसके अधाम कक्छा में दो एलेक्ट्रोन मौझूद है बाकी के सभी में सर्भायतम कक्छ ये भी सही है। वह तक्तु जिनकी अनुसंख्यां 57 से 88 होती है। उन्हें लेंथनाइट स्रिंखला कहा जाता है। गलत थे मिर्मेत्र। Henry Mosley के आधुनिक आभरसार्नी के संदर में, जो सही नहीं है वो क्या है? तो आप कहेंगे वह तक तो जिनकी अनुसंख्या 57-78 होती है, यह Sir Lengthenide नहीं होते हैं. अंठाबन से 70 वाले तक जो होते हैं, वो क्या होते हैं, लेंथनाइड होते हैं, ऐसे तो ये statement भी गलत है, लेकिन सर पहले जब ये आपका question 2016 का है, तो उस समय 89 से 103 माना जाता था, लेकिन 89 actinium D block में आ जाता है, सर जो 5F है वो आपका कहां से भरता है, जो एतनाइड स्रीच का पहला तत तो थोरियम है, वहां से भरता है, तो याद रखिएगा, कि यहाँ पे सुधार के, आप क्या लिख लेंगे, 90 लिख लेंगे, अब आपका जो सही आंसर हो जाएगा, वो क्या होगा, option number C हो जाएगा, अगला question number 75 पुछा जा रहा है, कि परमानु संख्या संताबन वाला तत तो परमानु संख्या संताबन वाला तत तो लेंथेनम है, और यह आबर सारनी के D block में मिलेगा, यह याद रखना हमेशा, question number 76 पुछा जा रहा है, कि लेंथनाइड और एक्टनाइड कहां मिलेंगे, आप कहेंगे, गुरु जी अभी जस्ट आपने बताया है, कि यह F block element में मिलेंगे, संक्रमन तब तो हमको कहां मिलेंगे, D block element में मिलेंगे, S block में छारिया धातू और छारिया मिर्दा धातू मिलेंगे, P block में चालकोजन, निक्टोजन, नॉबल गैस, हेलोजन, यह सम मिलेगा, यह ध्यान में रखिएगा, अगला, question number 77 पुछा जा रहा है, कि हाइडोजन और हीलियम को डैस में रखा गया, आबर साधनी को गौर से देखेंगे, तो क्या कहेंगे, कि गुरुजी हेने को ना में हाइडोजन रखा हुआ है, हेने हीलियम रखा हुआ है, कहां सर पहले आबर्त में, तो right answer of this question is option number B, next, question number 79 पुछा जा रहा है, कि ले question number 80, आप से पुछा जा रहा है, कि एक्टेनियम की परमानो संख्या कितनी होती है, एक्टेनियम की परमानो संख्या 89, और जो एक्टिनाइट स्री जवो शुरू करा से होगा, सर 90 से 103, और 90 किसका है, आप कहेंगे थोड़ी अमका, अगला, question number 81, कि आबधिक सार्णी के आब कोन पुछा था, आपका ये, sir, option number D is the right answer of this question, चौथे प्रियोड में कौन मिलेगा, क्रिप्टन, पांच में में जनोन, छटे में रेडोन, याद रखना ये चीज, next, question number 82, पुछा जा रहा है, कि परमानो संख्या 56 वाला तत्त, किस ब्लॉक से संबंधित, मेरो मित्र, मैंने आपको इस संबंधित, पहले वी वीडियो दिया है, इस से सनुवी बताया है, और इस question का home work मैं आप सबों के लिए छोड़ रहा हूँ, सही answer क्या होगा, नीचे comment करके जरूर बताना, आपके comment का इंतजार रहेगा, ध्यान रखेगा, पीडियो जब लेंगे, तो आपको वह आठ में समों के ततना, नौ में समों के ततना, तेरा के बीच में तो तीन से बारा, सही answer option number D, next, question number 84 पुछा जा रहा है, कि चोथो और पंचम आबर्त में कितने तत्व हैं, तो कहिएगा 2, 8, 8, 18, 18, 18, 32, 32, 4 और पंचम आबर्त में 18 तत्व होंगे, इसलिए सही answer option number A हो जाता है, कि आधुनी का अबर्साजनी के बाईयों और इस्थित, एक मात्र गैर धातु कोन सी है, आपके गुरुजी हाइडरोजन, इसी को क्या कहा जाता है, आब आरागास तत्व कहा जाता है, next, 86 पुछा जा रहा है, कि तत्व A, B, C, D, और E, जिनका पर्मानु संख्या जाता है, दो, तीन, साथ, दस, और तीस है, मैं से कौन साथ तो समानावर्द से संबन्दित है, बताओ ना बनेगा चिला, A, A का पर्मानु संख्या दू दिया हुआ है, B का तीन, और C का साथ, B का दौस, और E का तीस, क्या कहोगे, क्या कहोगे, कि सर, जो B है, B है, इसका पर मनु संख्या, तीन है, तो इसमें तो एक ही कक्छा होगा, दो एलेक्ट्रोनिस में भर जाएगा, दो एक, दो पाच, दो आठ, अब इसको अगर हम भरने चलेंगे, तो चार कक्छा लगेगा, तो सर, B, C, D, ये क्या होंगे, समानावर्द में मौजूद होगा, इसलिए सही आंसर हमारा option number B हो साएगा, next है, question number 87, कि दूसरे आबर से संबन्धित और मजबूत स्रिंखलन गुन वाले पत्तो का electronic मिन्यास, मजबूत स्रिंखलन गुन जैसे ही का दिया, तो catination properties मजबूत किसका होता है, सर, carbon का electronic configuration क्या होगा, आप कहेंगे, सर जी, दो चार होगा, द दो चो ऑक्सीजन का, दो आठ दू, मैगनेसियम का हो जाएगा, अगला सवाल देखिए, question number 88, कि आबर सार्नी में, एलमुनियम, विकर्नतह, डैस संबन्धित है, इसके लिए मेरे मित्र, बस ये तीन, बस ये तीन, डाइग्राम याद रख लिजिएगा, विकर्नतह के देशन में, लिथियम और मैगनेसियम, एक दूसरे के समान होते हैं, बेरिलियम और अलमुनियम समान होते हैं, बोरोन और सिलिकन समान होते हैं, कार्बन और फास्पोरस समान होते हैं, तो मेरे मित्र, सवाल है, कि आबर सार्नी में, अलमुनियम विकर्नता, डैस से तो आप यहां पे हैस्टेग लगा करके स्पेसल लिख लेना और मिरमित्र इसको याद रख लेना और ध्यान दीजिएगा कि अगर आपको modern predictable से ये इतना सवाल मालूम है और इसको इस तरीके से आपने device कर लिया है तो हमें नहीं लगता है कि अब आपको modern PTC किसी भी परकार का सवाल दे दिया जाए तो आपको उसका जवाब देने में कोई घठनाई महसूस होगी आप मिरमित्र आप सभी कहेंगे कि गुरुजी ये तो हमारा डवराइनर हो गया निव लेंड हो गया मेंडलीफ हो गया और साथ में modern predictable हो गया लेकिन आवर्त और वर्क की बिसेस्ता से स याद रखिएगा कि यहाँ पे तत्तों के आवर्ती गुन का क्या मतलब है क्या अभी प्राई है इससे आप सभी ये समझेंगे कि आवर्ती का मतलब क्या होता है सर रिपीट करना और मेरे मित्र आप सभी ने क्या देखा था कि जो मौसले का modern predictable था उसमें मौसले साहब ने क् कि किसी भी तत्तों का गुन उसके प्रमानु संख्या का आवर्त फलन होता है तो आवर्त सार्णी जो बनाई गई है वो तत्तों के उसके गुनों के रिपीटेशन के बज़ा से और गुनों के रिपीटेशन के देश पे तो सवाल ये है कि गुरुजी तत्तों के आवर्ती गुन से संबंदित कैसे सबाल देखने को मिलेंगे तो मिरमित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे इसके लिए आपको दो महत्पुन किन्सरा अबर्त की पिसरके sheeple पे आप सबों को यह तो याद होनी ही होनी चाहिए मिरमित्र तभी जाकरके इससे संबंदित को उसन को वह टेकल कर पाऊगे बेसिक वर्ग की विएसता और शाथ में मिरमित्र वर्ग की विएसता ये आपको जरूर मालूम होनी चाहिए अब आप सभी कहएंगे गुरूजी यह आपर्ट और वर्ग की विएसता क्या होती है धियान दीजिएगा अगर कोई अजी जो आपका predictable है उसमें आप सभी क्या देख रहे हैं कि ये जो horizontal line है ये जो 36 रेखा है इसको आम लोग क्या कहते हैं ध्यान में रखेगा इसको आम लोग आवर्त कहते हैं इंगलिस में period कहते हैं क्या कहते हैं और आप सभी ध्यान में रखेंगे कि ये जो आप सभी उदगर line दे अब सबाल जो आप से पुछे जाते हैं वो कैसे तो किसी एक आबर्त में मौझूद जो तत्वों की संख्या उसकी क्या विसिस्ता है या किसी एक आबर्त में मौझूद जो तत्वों है उसकी विसिस्ता क्या है और मिरमित्र जब भी हम आबर्त की विसिस्ता की बात करेंगे और वर्क की विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अबर्त में वाजूद तत्यों के गुन में क्या प्रभाव होगा क्या सामानता होगी ये बात करेंके अगर किसी वर्ग में भात करेंगे तो आप सभी याद रखेंगे द जनल Mund अबर्ड्म तो यहां पर आप सबों के सामने ला करके रख दिया है, ताकि आपको कोई लिखने की जंजट न रहे, सिर्फ सुनो और समझने की कोशिस करो चला, पहला प्रोपटीज जो है, वो किसका है, आबर्त की भिसेस्ता है, ध्यान में रखेंगे, आबर्त में हम कैसे चलेंगे, तो का धातुई गुन कम होता जाता है, तथा आधातुई गुन में ब्रधी होती है, अब मेरे में तरह आप सभी ध्यान में रखना, कि जब भी हम किसी भी आबर्त सार्णी के बाएं से दाएं आबर्त में जा रहे होंगे, ध्यान देना यहां पे, अगर हम लोग किसी भी आबर बैए से दाए जाएं तो left side में most of thepy तर तो ऐसे देखने को मिलेंगे जो क्या है धातू और जैसे जैसे हम लोग क्या होगे दाएं तरब जाएंगे अधातू मिलना सुरू हो जाएगा तो जहां से धातू का properties खातम वहां से कहेंगे आप अधातू ये property चलू हो जाएगी դो दाएं से दाएं जाने में आप क्या कहिएगा कि गुरुजी अधात्वी गुन में ब्रभी होगी और इससे क्या किलियर होता है इससे किलियर होता है कि पीटी के लेप्ट साइड में यानि कि बायभाग में कौन तत्व मिलेंगे धात्व राइट साइड में कौन तत्व मिलें और इसलिए जब हम धातु से अधातु के तरफ बढ़ेंगे तो आप सभी कहिएगा गुरुजी अधातु गुन में ब्रधी होगी किलियर है ये बात नेक्स्ट ध्यान में रखना दूसरा पॉइंट कि अबर्त सार्नी के किसी अबर्त में बाएं से दाएं जाने पर तब तो क किसी तत्यों के साथ जुरने की जो उसकी क्रिया सीलता होगी वो पहले घटेगी और बाद में बढ़ेगी नेक्स ध्यान में रखेंगे कि किसी अबर्त में तत्यों की से लेकर करके चार तक बढ़ेगी पहले और फिर चार के बाद घट के क्या हो जाती है एक या सुन हो जा बाएं से दाएं जाएंगे आबर्थ सार्णी की किसी भी आबर्थ में तो क्या देखेंगे आप सभी कहेंगे गुरुजी स्वियो जक्ता एक से बढ़कर चार हो जाएगी और फिर घटे-घटे सुन्नों हो जाएगी अगला प्रोपर्टीज ध्यान में रखेंगे चौता प् फिर चार से घटके एक लेकिन मिरमित्र अगर हम भात करेंगे आबर्थ सार्णी में बाएं से दाएं जाने पर तो संयो जी एलेक्ट्रोन की संख्यां क्या होगी एक से बढ़कर के आठ हो जाएगी आप कहेंगे इसका क्या मसला है संयो जी एलेक्ट्रोन तो हम समझ है कि जो आपका ये साथ अबर्थ है कहां से होता है तो आप कहते हैं वर्ग एक से स्टाथ होता है और अथारा पर गुरुजी सवाल करा जा रहा है कि किसी आवर्त में बाए से दाए जाने पर सियोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या एक से बढ़कर आठ हो जाती है तो ये सियोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या आठ आपको कहा देखने को मिलेगी। सर आबर्सार्णी का जो सबसे अंतिम वर्ग होगा, यानि कि वर्ग 18, इसलिए क्या कह रहे हैं, कि सर सियुजक्ता एक से बढ़ करके 8 हो जाती है, अब मेरे में तो ध्यान देना, पाचमा प्रोपर्टीस, कि आबर्सार्णी में किसी आबर्त में एलेक्ट्रोन प्रिति, यान किसी को अपनी और आकर्सित करने की छमता, एलेक्ट्रोन प्रिति, मतलब क्या, एलेक्ट्रोन के साथ सनेह, सनेह कब होगा, जब आकर्सन होगा, सनेह कब होगा, जब आकर्सन होगा, तो मेरे मितल्द आप पहले तो ये ध्यान में रखना, कि whenever we discuss about electron affinity, जब कभी भी हम, एलेक electron जोरने के दोरान जो उर्जा निकलती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, electron affinity कहते हैं, क्या कहिएगा, कि सर किसी परमानों में, एक electron जोरने से जो उर्जा निकलती है, उसको हम लोग electron affinity या electron pretty कहते हैं, और simple size का मतलब क्या होता है, तो सर जब जोरने की उर्जा होई, तो हम लो आप कहेंगे गुरुजी, एलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं, that's why they form negative ion, इसलिए वो रिनात्मक ion बनाते हैं, तो राइट साइड में क्या मिलेगा, आप कहेंगे नॉन मेटल, नॉन मेटल का गुन कैसा होता है, बिदुत्रिनात्मकता वाला कैसे आया, एलेक्ट्रॉन गरहन करने से, एलेक्ट्रॉन को बांधने से, तो क्या कहिएगा, कि बाएं से दाएं जाएंगे, एलेक्ट्रॉन पृत्रिती का मान क्या होगा, आप कहेंगे बढ़ेगा, नेक्स्ट ध्यान देंगे, कि आबर्ट्रिनात्मकता का मान क्या होगा, आप सभी कहेंगे गुरुजी बढ़ बढ़ता है यानि कि Ionization Potential का मान बढ़ता है Electron Affinity भी बढ़ रहा है यहां यानि कि Electron प्रित का भी मान बाएं से दाए जाने पर आप कहेंगे बढ़ता है और साथ में Ionization Potential भी बढ़ता है उसको हम लोग Ionization Potential या फिर Ionon उर्जा या Ionon विभव के नाम से सांते है उसमें Electron जुर रहा होता है इसमें Electron हट रहा होता है तो एक Electron के निकलने में जो उर्जा लगी आप कहेंगे Ion विभव जुरने में जो उर्जा लगी Electron Affinity अब मिरमित्र ध्यान देंगे आठ्वा प्रोपर्टीज आबर साधने की किसी आबर्त में बाएं से दाये जाने पर परमानु आकार या परमानु तिर्जा घटता है Most Important है कई बार और कई सवाल आपके एकजाम में इससे पूछे गये तो यह चीज हमेसा ध्यान में रखेंगे बाएं से दाये जाने पर परमानु आ झोड़े तो हमेसा धाये तो हम सबों को मालूम है क्या कि अगर धातू ऐक सिजन से अभी किरिया करेगा तो आप कहिएगा धात्विक उक्साइड बनेगा क्या बनेगा धात्विक उक्साइड और अगर धात्विक उक्साइड के साथ अभी किरिया करेगा आप कहिएगा और धात्विक उक्साइड बनेगा क्या बनेगा और धात्विक उक्साइड बनेगा तो प्रद्शिला निजिला इसमारा आका की धात्विक औक्साइट की प्रप्रटीस कैसी होती है lub T जा आप कहते हैं और स्थीक प्रकिर्टी कैसी की होती है आप कहते हैं गुरुजी अमली है यानिक ज्यान रहे हो कि किसे भी प्रिडिक टेबल में लेप्ट से राइट किसी आवर्थ में जाओगे तो आपको राइट साइड में क्या मिलेगा? आप कहेंगा औधात्वी गुन में बिर्धी तो जहिर सी बात है कि जो oxide होंगे बाएं से दाएं जाने पर उसकी जो प्रकिर्ति होगी उसके भस्मिक गुन में क्या होगा? हरास होगा, और धात तुम मिले जा तो धात्विक oxide क्या होगी? आप कहेंगे गुरुजी अम लिये होगी. क्या होगी? अम लिये होगी. तो ये चीज ध्यान में रखि वर्ग की विसेस्ता की ध्यान में रखेंगे बहुत ही इंपोटेंट है ये भी और वर्ग में जब भी हम विसेस्ता की बात करेंगे तो क्या होंगे आप ध्यान में रखेंगे उपर से नीचे आएंगे कहां से कहां आएंगे किसी भी वर्ग में उपर से नीचे आएंगे और चिलाजी पहला पॉइंट याद रखिएगा कि आबर सरनी की किसी वी वर्ग में उपर से नीचे आने पर धात्वी गुन में बिर्धी होती है। चिलाजी पहला पॉइंट याद रखिएगा कि किसी वी वर्ग में उपर से नीचे आने पर धात्वी गुन में बिर्धी होती है। चिलाजी पहला पॉइंट याद रखिएगा कि आबर सरनी की किसी वर्ग में उपर से नीचे आने पर धात्वी गुन में बढ़ जाएगा। चिलाजी पहला पॉइंट रखिएगा कि आबर सरनी की किसी वर्ग में उपर से नीचे आने पर धात्वी गुन में बढ़ जाएगा। आबर सरनी की किसी वर्ग में उपर से नीचे आने पर परमानों का आकार या परमानों के तिर्जिया का माल आप कहेंगे बढ़ता है जबकि आबर्थ में घटता है। आप कहिएगा कि सर इस सम्वने सवाल कैसे पूछे जाते हैं। आईए मिरमित्र अब ले चलते हैं आपको सवालों की दुनिया में और पहला सवाल आपके सामने कुस्टन नमबर 89 पुछा जा रहा है कि परभावी नाभी की आबेस के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। दूसरा है कि यहां केबल नाभी की आबेस पर नीर्भर करता है। तीसरा है यहां आबर्त में बाएं से दाएं की और जाने पर थड़ता है। और चौता है यहां звучskता को उस एलेक्ट रन पर कार्च करता है। मिलमित्र आप सभी परभावी आवेस का मतलब क्या समझ रहे हैं ध्यान देंगे कि कोई भी परमानूम है तो उसका जो पुड़ा परभावी आवेस होगा वो कहा होगा सर उसके निकिलियस में होगा कहा होगा निकिलियस में होगा अब आप सभी को मालूम है कि अगर हम किसी भ तो बिदुत्रिनात्मक्ता का मान क्या होता है, आप सभी कहते हैं कि गुरुजी बढ़ता है, विदुत्रिनात्मक्ता क्या होता है, बढ़ता है, तो भाई मिडे, जब हम उपर से नीचे आते हैं, तो क्या कहते हैं, कि विदुत्रिनात्मक्ता का मान घटता है, धनात्मक्ता तो क्या रहा है, कि नाभी किया आभेस के बारे में कौन सा कतन सही है, सही नहीं है, पहला है कि यह है एक समू में नीचे की और जाने पर घटता है, बिलुत्रनात्मक्ता, आप कहेंगे घटता है, तो बिल्कुल सही है सर, दूसरा है कि यह केबल नाभी किया आभेस पर करेगा क्योंकि आपको मालूम है कि अगर कोई भी तब एलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है तो वो आपने बाहतम कक्छा से एलेक्ट्रॉन को खो रहा है तो ऐसे में उसमें जो एलेक्ट्रॉन की कमी हो रही है उसको समालने के लिए उसके प्रभावी नाभी क्याबेस में परिवर तो आपसे जो कहा जा रहा है कि नभी के आबेस के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है तो पहला है कि यह एक समन में capable नीचे की जाने पर घरता है commerce है और जैने पर बढ़ता Έblick इसके बाहितम कोष और बाहितम कोष को सहियोजक्ता कोष कहते हैं तो आपको यह गलत गुरुजी, ओप्सन नमबर बी है, that's why right answer of this question is option नमबर बी, अगला question नमबर 90 आप से पूछा जा रहा है, इनली में में से कौन सा गुंधर्म आबर सार्नी में तत्तों के इस्थिति के अधिन नहीं है, क्या कहिएगा, कि गुरुजी, आपने आबर तर्वर की विसेष्था में सेयोजक्ता की बात करा, परमानो आकार की बात करा, लेकिन कहीं पर भी तत्तों के रंग की बात करा, जबकि बातन कोष मा माझूद अलक्वान की संख्या की भी बात करा, तो जो कहा पिरिए थिरे घटेगी तो ये वोनों ही प्रपटीज आबर्त और वर्क के जो इस्थिती याँ उस पर डिपेंड कर रहा है लेकिन क्या किसी तत्व के रंग का निर्धारन आबर्त और वर्ग से हुआ है आस तक, आप कहेंगे कधापी नहीं, तो that's why right answer of this question is option number C, next question number 91 पुछा जाड़ा है, कि निम्न में से कौन सा तत्व सरबाधिक विद्धुतरिनात्मक तत्व है, मेरे मित्र ऐसे तो ध्यान में करेंगे किसकी विद्धुतरिनात्मक समू की या विद्धुतरिनात्मक ग्रूप की, तो आप सभी को ये याद रखना होगा, कि जो हैलोजन ग्रूप है, जिसको हैलो ग्रूप कहते हैं, वर्ग सत्रा, सर ये क्या है, विद्धुतरिनात्मक समू वाले तत्तिस में मौजू अलग्द लेकीन अगर ओप्शन में फ्लोरिन ना हो तो आपके हैंगे इस ग्रूप के जो होंगे वही होंगे तो मिरमितर पहला ओफशन मेगनेसियम है आपके यहँगा वर्ग 2 में मिलेगा अलमुनियुम वर्ग 13 में मिलेगा जबकि मेरे में तरो chlorine आपका यह वर्द 17 में मिलेगा और chlorine की भी properties कैसी होती है, nature कैसी होती है, सर, electronegative होती है, यह अलग बात है कि most electronegative hello element fluorine है, लेकिन यहाँ पे हमारा chlorine भी क्या है, halogen group से बिलोंग कर रहा है, बाकिके sir option में कोई भी तत्त हलोजन group से बिलोंग नहीं कर रह है, मेरे मितर आप सभी ध्यान में रखेंगे, कि यहाँ पे जो आपका कहा जा रहा है कि इन चारों में से कौन सा तत्त प्रकिर्टी में सरवादिक धात्विक है, तो आप सबों को मालूम है कि आबर्त में बाएं से दाएं जाने पर आप सभी क्या कहते हैं, कि गुरुजी जो धात्विक गुन होती है, उसमें कमी आती है, और धात्विक गुन में बिर्धी होती है, और मेरे मितर जब हम किसी वर्ग में ओपर से नीचे आते हैं, तो आप कहते हैं धात्विक गुन में बिर्धी होती है, और आप सबों को मालूम है कि यह जो बेडियम है, यह आपक कि वर्ग एक में मिलेगा और मेरे में तर नीचे मिलेगा तो क्या कहिएगा कि सोब से ज़्यादा धात्रिक प्रपर्टीज ऑप्सन नंबर ए में होगा तो अगला सवाल देख लिए सिए कुछ्छन नंबर 93 पूछा जा रहा है कि निमलिखित में से किसकी परमानों तिरजिया कि आपकी जा रहा है कि परमानों तिरजिया की बात की जा रही है और में रखना कि परमानों तिरजिया आवर्त में क्या होता है परमानुतिर जिया आवर्त में क्या होता है तो आप कहते हैं लप से राइट जाने पर मतला पर बायें से दाएं जाने पर परमानुतिर जिया घटता है और वर्ग में क्या होता है परमानुतिर जिया आप कहते हैं उपर से नीचे आने पर पढ़ता है अब मिरमित्र बात कर लो किस की, बात कर लो यहां पे सर्सभी तत्तू की. क्या कहिएगा? गुरू जी यह जो ऑकसीजन है, आपने इसके बारे में इसी सेशन में बताया है कि यह आबर सारणी के वर्ग सोला में मिलेगा. वर्ग सोला में मिलेगा और जो फ्लोरीन है ये आबर सार्नी के वर्ग सत्रा में मिलेगा और जो आपका क्लोरीन है ये भी आबर सार्नी के वर्ग सत्रा में मिलेगा और मिरमित्र जो आपका आयोडीन है ये भी आबर सार्नी के वर्ग सत्रा में मिलेगा और मेरे मित्र, आप सभी आबर सार्नी के वर्ग 17 के तत्यों को फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोधीन कुछ इस तरीके से जानते हैं और अब आपके सामने पूरी की पूरी स्थिती सर परी हुई है और इस पीज़िती परी हुई है. तब से जादा परमानूतिर्जिया किसकी आप कहेंगे गुरू जी आयोडीन की हो जाएगी? तो right answer हमारा इस question का option number D हो साएगा क्यों? क्योंकि वर्ग में ओपर से नीचे आने पर क्या होगा? बढ़ता है और आबर्थ की बात करेंगे तो आप सभी कहेंगे गुरुजी oxygen पीछे रह साएगा है तो यह आधा तो ही लेकिन जब हम लोग आवर्थ में बाएं से दहें जाएंगे तो क्या कहेंगे? कि गुरुजी जो परमानु तिर्जिया होगा उसके मान में कमी होगी जिस वज़ा से परमानु का आकार आप कहिएगा घटेगा अगला सवाल देख ली सी है कोस्तर नमबर 94 आप से पुछा जा रहा है कि जब हम समों में नीचे की और जाते हैं तो चारिया उक्साइड के निर्मान की प्रकिर्थि पहले बढ़ती है फिर घटती है धरती है नियत रहती है What is the right answer of this question चेला? क्या रहा है कि जब हम समों में नीचे की और जाते हैं तो छारिया उक्साइड, मिरुमित्र क्या कहोगे, कि गुरुजी, मैटल के उक्साइड, मैटल के उक्साइड, बेसिक नेचर के ओपे हैं, और जब किसी समों में ओपर से नीचे आएंगे, तो हमको most of the element मैटल मिलेगा, उसके उक्साइड होगी, उसकी नेचर, आप कहेंगे बढ़ेगी, तो जो सवाल करा जा रहा है कि जब हम समों में नीचे की और जाते हैं, तो छारिया उक्साइड के निर्मान की परविड़ती, आप सभी कहेंगे घूजी बढ़ती है, तो सही आंसर हमारा आपसे नंबर C ह जाएगा, अगला सवाल देखिए, कुछिन नंबर 95 पुछा जा रहा है, नीचे दिये गए कत्मे पर विचार कीजिए, और सही उत्तर का चेहन कीजिए, कत्वन आपसे कहा रहा है कि आबर्त में बाईं से दाईं और जाने पर परमानुतिर्जिया में ब्रविड़ती है, आ मिरे मित्र, पहला आपका स्टेट्मेंट है कि दोनो कतन सही है, कतन दो कतन एक की सही बाख्या है, नहीं, केबल कतन सही है, कतन एक कतन दो की सही बाख्या है, नहीं, केबल कतन दो सही है, that's why the right answer of this question is option number D, अगला सवाल देख लिएका, question number 96 पुछा जा रहा है, कि परमानुति सही बढ़ते करम का चेहन करना है, मतलब क्या, कि सर आपको छोटा से, छोटा परमानु से बरा की और जाना है, और ध्यान दीजेगा, कि यहाँ पर आपके option में किस किस तत्व की बात की जा रही है, तो सर जी, बोरोन की बात की जा रही है, बेरिलियम की बात की जा रही है, और rubidium की बात की जारी, यह चार तत्तो है, और मेरे मित्र मैंने आपके सुभधा के लिए यह प्रेडिक्टिवल यहाँ पे लगाया है, ध्यान देंगे कि जो बरोन है, वो आपके आधर सरनी में क्या है, आप कहेंगे कि गुरुजी यह जो है वर्ग 14 का तत्तो है, क्या है, वर्ग 14 का तत्तो है, और मेरे मित्र आप क्या देख रहे हैं, कि गुरुजी यह दूसरे आवर्थ के एकदम दाहिने तरब है, तो आवर्थ में बाएं से दाएं जाईएगा, तो पर्मान उतिर जिया, घटेगा, ध्यान दिजिएगा, कि फिर लिथियम है और बरीलियम है, तो मेरे मित्र लिथियम, बरीलियम और लिथियम दोनों आपका दूसरे आवर्थ में हैं, बरीलियम और लिथियम क्या है, दोनों दूसरे आवर्थ में हैं, और ध्यान देंगे, कि फिर है आपका क्या सर रूबिडियम, और रूबिडियम मेरे मित्र आपका पहले आवर्थ सब से कम होगी ति वोरॉन की परमानुतिर्जिया आप एंगे सबसे कम होगी अब ध्यान देंगे कि यहाँ पे लिधियुं और बरीलियम है अगर आप देखेंगे तो हम आबर्त्म बाएं से दाई जा रहे हैं, आब रत्में बाएं से दाई जा रहे हैं, तो सर बाएं भाग में आपका लिथियम है, और लिथियम और बरिलियम में अगर तुल ना करे तो आप कहिएगा दाएं भाग में बरिलियम है, तो आप क्या कहिएगा, कि सर जी जो बरिलियम की वर्ग में सबसे नीचे मौझूद है तो सबसे नीचे मौझूद है तो सराम जब किसी भी वर्ग में तो आप क्या कहते है कि पर्मानु-तिर्जिय के साही बढ़ते करम का चेहन करें, आप सभी कहेंगे गुरुजी बोरोन, बेरिलियम, लिथियम और रूबीडियम, आपसन नमबर A में है, that's why right answer of this question is option नमबर A, बात कर लेते हैं सर, अगले सवाल, कुस्टन नमबर 97 पुछा जा रहा है, कि आधुनिक आपरसाने में किसी समु में, नीचे की और जाने पर, परमानु आकार बढ़ता है क्योंकि कोस्ट की संख्या बढ़ जाती है नाभी की आबेस बढ़ जाता है स्यूजक्ता बढ़ जाती है, एलेक्ट्रोन को खाने की परबिर्ती घर जाती है, क्या कहिएगा कि जैसे जैसे सर हम उपर से नीचे आएंगे, परमानू की संख्या बढ़ेगी, परमानू की संख्या बढ़ेगी, तो हम कहेंगे number of electron बढ़ रहा है, number of electron जादा होगा, तो sale भी तो चाहिए sir, घर में लोगों की संख्या बढ़ेगी, तो room भी चाहिए रहने के लिए न, और अ परमानू कर्मान को नाभी की आबेस बढ़ता है, तब नाभी को संख्या बढ़ता है, और इसलिए मिरमित्र, लिथियम से फ्लोरीन तक परमानू तिर्जा क्या होती है, घडती है, आपके यह गुरुजी, आप अपने अपने समझ गए, नहीं चिला, तोरो समझाएंगे इ बात, देखो कैसे, कह रहा है, कि जब परमानू कर्मान को नाभी की आबेस बढ़ता है, पहला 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 चीज तो यह देखो यहाँ पे, कि हमें चाहिए एक प्रियोडिक्टेबल समझने के लिए, अब यहाँ पे गौर परमाना, गौर परमाना यहाँ पे, कि यह मेरे भ परमानू संख्यां बढ़ेगा, अब जो परमानू संख्यां बढ़ेगा, तो नाभी की आबेस बढ़ेगा, क्या होगा, नाभी की आबेस बढ़ेगा, क्योंकि नमबर आप प्रोटोन बढ़ेंगे चला, तो नाभी की आबेस तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, अब क्या होता है कि जब नाभी किया आबेस यहां बढ रहा होता है तो मिरमित्र जो आप अगर इस आबर्त में बाये से दाएं जा रहे हैं तो आपकी प्रपटीज हमेशा क्या होगी क्योंकि कोशन में कहा जा रहा है लिधियम से फ्लोरीन लीथियम से कहा जाना है हमको सर फ्लोरीन नौ तक जाना है यहां से यहां जाना है तो आबरते सार निमें जाएंगे आबरत की बात की जा रही है तो सर जैसे जैसे हम आगे भरते जाएंगे हमारे बाहितन कोच बाहितन कच में जो एलेक्ट्रॉन होगा वो बढ़ता चला जाएगा अब बाहितन कोच कच में अगर बढ रहा है तो सर इस इलेक्ट्रोन पर परभावी आबेस किसका काम करेगा आप कहेंगे सर इस नाभिक का और मिरे भाई जब इस नाभिक का परभावी आबेस काम करेगा ये नाभिक इसको अपनी और आकासित करने की कोशिस करे तब नाफिक और सियों जी इलेक्ट्रान के बीच आकासन बल बढ़ता है इसलिए लिथियम से फुलोरीन तक परमानु तिरजिया आप कहेंगे गुरुजी घटती है तो देख लिजे कि आपके किस अप्सन में है बढ़ता है ठीक है बढ़ता है बढ़ता है और घटती है यहा अच्छा यहां पे भी एक डैस होगा चिला जब परमानु करमांक और नाभी की आभेस बढ़ता है चला एक चीज और कहीं पर चुट रहा है और इस हिसाब से हमें लगता है कि आपकी इस सवाल का जबाब बढ़ता और घटती दो गो होगा अब देख लिजे बढ़ता है घ पिर घटता है, और यहाँ पर चौथा है, घटती है, नहीं होगा, अब बढ़ता है, एक बढ़ता क्या है, यह नहीं मिल रहा है, तो परेशान मत हो येगा, इसमें सिर्फ घटता है, तो सही आंसर हमारा प्रमानु कर्मान को नाभी के आवेस बढ़ता है, तब नाभी और आकर्सन बल बढ़ता है, बात सही है, इसलिए लिथियम से फ्लोरीन परमानु लिथियम से फ्लोरीन तक की जो परमानु तिरजया होती है, वो घटती है, ये बात तो सत्त है, ठीक है, अगला सवाल देखिए, कुस्टन नमबर 99 आप से पुछा जा रहा है, कि विद्भूत रि तत्त में सबसे बड़ा परमानु किसका है, क्या मेरे में तरह ये सवाल आप से बनेगा, तत्त में सबसे बड़ा परमानु किसका है, क्या कहिएगा, कि गुरु जी, जो हमारा तत्त में सबसे बड़ा परमानु होगा, वो लिथियम का होगा, किसका होगा, लिथियम का, क्य क्योंकि लिथियम जो है वो हमारे आबर सार्णी के वर्ग एक में मिलेगा और दूसरे आबर्त का तत्त है तो जाहिड सी बात है कि जैसे जैसे हम इधर जाएंगे तो हम क्या कहेंगे कि इसका जो परमानु आकार होगा सर बाएं से दाएं जाने पर आपके घटेगा जबकि य हो साएगा आईए भात करते हैं अगले सवाल की अगला है कुश्चन नंबर 101 कि नैट्रोजन की आइनिकरीन छमता डैस होती है ऑक्सीजन से अधिक ऑक्सीजन से आधी ऑक्सीजन के समान ऑक्सीजन से कम मेरे मित्र जो बात करी जार यह आईनिकरन छमता की आईनिजेसन आती है तो मेरे मितरा आप सभी ध्यान में रखना कि नैट्रोजन की जो आईनिकरन छमता होती है वह अधिक होती है और इसलिए सही आंसर हमारा क्या होगा ऑप्सन नंबर A हो जाएगा नेक्स सवाल देखेंगे कुशन नंबर 102 आप से पुछा जा रहा है कि पटेसियम की प आप कहेंगे गुरुजी सोडियम फिर कौन मिलेगा पतेसियम तो सोडियम के नीचे पतेसियम है तो आबर सादनी में उपर से नीचे आने पर आप कहेंगे परमानुतिर जिया बढ़ती है तो जो सवाल करा जा रहा है कि पतेसियम की परमानुतिर जिया सोडियम से आप सभी कहेंगे गुरु जी अधिक होगी इसलिए सही आंसर option number B हो साएगा next देख ली सेगा question number 103 पुछा जा रहा है कि अधात्विक गुन बढ़ता है magnesium से barium तक potassium से cgm तक oxygen से selenium तक sodium से chlorine तक ध्यान देंगे ऐसा सवाल आपको predictable की और जरूर क्या करेगा sir आपके interest को जगाएगा क्योंकि ऐसा सवाल तभी बनेंगे जब pity आपके mind में होगा magnesium से barium तक की बात की जारिया चला तो यह देखो magnesium है और यह barium है तो क्या कहिएगा कि गुरु जी अधात्वी गुन के बारे में बात करा जा रहा है और वर्ग में उपर से नीचे आ रहा है तो वर्ग में उपर से नीचे आ रहा है तो आपके इंगे sir जी यहाँ पे भी वर्ग में उपर से नीचे आया जा रहा है दूसर को अप्सन भी चल तक तो मिरे मित्र ऑक्सीजन आपका यहाँ है और सेलेनियम यहाँ है आपके गुरुजी यहाँ पर भी वर्ग में उपर से नीचे आया जा रहा है सोडियम से क्लोरीन तक तो आप सभी कहेंगे कि गुरुजी यह रहा हमारा सोडियम और यह रहा हमारा क्लोरीन जब हम तीसरे आधर्त में भाएं से दाएंस आएंगे तो हम क्या पाएंगे कि जो आधात्रिक गुन है यानि कि जो आधात्रों की प्रपटीज है उसमें इंक्रिमेंट देखने को मिल रही है तो जो सवाल पुछा जा रहा है उसका सीधा आंसर आप कहेंगे आपसन नंबर डी हो जाएगा पुछा जा रहा है कि हेलोजनों में उच्तम एलेक्ट्रों बंधुता वाला तत्य कौन है क्लोरीन फ्लोरीन ब्रोमीन आयोटीन क्या होगा इसका अंसर ध्यान दीजिएगा कि यहां पर पुछा जा रहा है कि हेलोजनों में उच्तम एलेक्ट्रों एफिनिटी वाला तत्य क है एलेक्ट्रोन अफिनिटी का मतलब क्या हुआ सर एलेक्ट्रोन को आकर्शित करने की छमता और मेरे मुईतर आप सभी क्या कहते हो कि गुरुजी भले ही हैलोजन गुरुप में मॉस्ट एलेक्ट्रोन निगेटिव एलिमेंट फ्लोरीन को माना जाता है लेकिन सबसे ज्यादा एलेक्ट्रोन को अपनी और आकर्शित करने का गुन किसके पास होता है आप कहेंगे क्लोरीन तो जो सवाल आप से पूछा जा रहा है कि हैलोजन में उच्तम पास पाएं होंगे कुसर नंबर 105 कि परमानु की तिर्जा का परियोत किसे मा अपने के लिए किया जाता है परमानुई संग्या परमानुई द्रभमान आप कहेंगे गुरुजी परमानुई का आकार मा अपने के लिए किया जाता है निक्स सवाल देखिए कुसर नंबर 106 प पुछा जा रहा है कि कौन से तत्त का गलनांक और क्वाथनांक सबसे उच्छ होता है औसमियम, लीथियम, सोना, टंगस्टन, क्या कहिएगा कि गुरुजी टंगस्टन का अपयोग हम लोग, टंगस्टन का अपयोग हम लोग किसके लिए करते हैं, बल्व का फिलामेंट बनान के लिए, और क्या कहते हैं, कि इसकी गलनांक और क्वाथनांक को दोनों उच्छ होती है, सर्क 380 डिग्री सलसे से उपर की और हम लोग चलते हैं, अगला, कुछिन नंबर 108 पुछा जा रहा है, कि निम्न में से कौन नियूंतम बिद्धुत्रिनात्मक मुल्तत है, मेरे में सीजियम, याद रखिएगा वन लाइनर के तौर पे, अगर आपसे सवाल करा जाए कि सर्बादिक मोस्ट एलक्रो निगेटिव हलोजन, आप क्या कहेंगे फ्लोरीन, और अगर सवाल आपसे करा जाए कि सबसे नियूंतम बिद्धुत्रिनात्मक मुल्तत, तो आप क्या गुरुजी सीजियम, निक्स्ट, कुस्ट नंबर 109, आप से पुछा जा रहा है कि एक समो में उपर से नीचे की और जाने के दोरान, निमलिकित में से किसमें हमेशा बिर्धी होती है, क्या कहिएगा, कि गुरुजी नीचे से उपर अगा, उपर से नीचे जा रहे हैं, तो हमेशा धाफिक गुन में बिर्धी तेखने को मिलेगी, और इसलिए सही आंसर हमारा क्या होगा, अपसर नंबर A हो साएगा, अच्छा, ये आप आवर्क और वर्क की विसेस्ता परे हो, इसलिए सीधे सीधे आप आंसर को हिट कर रहे हो, नहीं परे रहते, तो आप कहते कि गुरुजी फिर हम लोग यहाँ पे अंधेरे में तीर चलाते रहते, अगला सवाल देख लीजी, गुरुजी नंबर 110 पुछा जा रहा है, कि वहां मुक तुर्जा है, जब एक एलेक्ट्रोन अपने उदासीन गैसिया परमानू में जोरा जाता है, एक एलेक्ट्रोन अपन पुछा जा रहा है, कि अपने बढ़ते अधातो गुन के करम में निमन तत्व को बवस्थित करें, बढ़ते अधात गुन के करम में, तो आप कहतें गा, दाए भाढ के जो तत्व होंगे, दाए भाढ के जो तत्व होंगे, वो क्या होंगे, आप कहेंगे, Most Non-Metallique Mysteries वाले आप सभी कहेंगे गुरुजी 4, बेरिलियम का अटॉमिक नंबर कितना, शरी, कार्बन का अटॉमिक नंबर जो है, oxygen 8, कार्बन 6 होगा, और बेरिलियम आपका क्या होगा, 4 होगा, और फ्लोरीण क्Яा होगा, 9 होगा, कोई सक, आप कहेंगे बिल्कुल नहीं, ध्यान देना, कि यहां हम वर्ग 17 लिख रहे हैं, ता पर यहां वर्ग 15 लिख दीजिए, यहां पर वर्ग 14 लिख दीजिए, यहां पर वर्ग 13 लिख दीजिए, ऐसी न चला, आप क्या कहेंगे, कि यह जो फ्लोरीन है, गुरुजी, यह हमारा वर्ग 13 में मिलेगा, फ्लोरीन कहां मिलेगा, वर शोर दिए वरग 17 और यहां वरग सोला होगा ओक्सिजन कहा जाएगा चला आप कहेगा गुरुजी ओक्सिजन वरग में आएगा और सब्साइब क्या अब मेने तरफ प्यावंग क्या क्या कहिए और सब्स्राइब सब्सक्राइब तो आप सभी कहेंगे कि बढ़तिया अधात्वी गुन का मत्यब क्या हुआ अधात्वी गुन धीरे धीरे जो बढ़ रहा होगा उस वार इंडिकेट करना है तो मेरे मित्र आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी सबसे जाता सबसे जाता non-metallic properties फ्लोरीन की होगी उसके बाद oxygen की होगी फिर carbon की होगी फिर verilyum की और फिर मित्र लिथियम की तो अगर आपको predictable का period और group निकालने आता है आपने अगर वो वाली वीडियो देख ली है जो हमने सब डाला है period और group के लिए और ये period टेवल का lecture आपने देख लिया है तो हमें नहीं लगता है कि चिला ऐसे सवाल आपको फस आएंगे क्या कहिए गुरुजी यह तो बढ़ते करम है देख लेते हैं किस option में है आप अगर यहां पर देखेंगे अच्छा अधात्व गुन के करम में निम्न तक्तों को बवस्तित करें अपने बढ़ते वे अधात्विक गुन के करम में तो ध्यान दिजेगा कि सबसे ज़्यादा अधात्विक गुन तो आपका यहीं होगा और बढ़ते वे क्या रहा है तो सब ठीक तो है लिथियम है ठीक है लिथियम आपका सबसे बड़ा होगा उसके बाद मेरे मितर बरीलियम आएगा उसके बाद आपका कार्बन आएगा और फिर आपका ऑक्सीजन आएगा और फिर आपका फ्लूरीन आएगा देख लिजे कहां है पहला में तो ना है दूस पूसर नमबर 112, कि लेट्रोजन की आयनी करन छमता, डेस के कारण ऑक्सीजन की तुलना में अधिक होती है, यह सवाल याद रखना, हलांकि यह सवाल आपके 2018 में पूछे गए थे, लेकिन याद रख लेंगे, क्या करीएगा, कि लेट्रोजन से लेकिन अधिकंए आपके और यादेन और यह सब्सक्ष्णु से के लेकित रुदुतना ठाक जाते है, शो पूछे जारा, इसका सही अंसर होगा, कम हो जाती है, अगला, question number 114, निमलिकी तत्तों को उनके धात्विक लक्षनों के आधार पर आप रोही करम में रखने पर प्राप्त बिकल्प कच्छेन कीजिए, मेरे मितर अभी जेस्ट मेने ऐसे सवाल बताया है आपको, और इस question का आंसर आप सभों के लिए होंबर्ग के रूप में छोड कि आबर्शार्णी के तीसरे आबर्थ में, तीसरा आबर्थ ये है, सबसे छोटे आकार वाला तत्तों क्या होगा, तो मेरे मितर तीसरे आबर्थ के सर तत्तों सोडियम की बचरचा करी जा रही है आपके option में, उसके बाद क्लोरीन की करी जा रही है, और फिर मेरे मितर सिलि जी सबसे लास्ट में आरगन मौझूद है that's why सबसे छोटा आकार आरगन का ही होगा अगला question number 116 कि निमने में से किस समुव में भाइतम कोस में एक एक एलेक्ट्रॉन होगा लीना के तीनों ही वर्ग एक में मिलेंगे बाइतम कोस में लेक्ट्रॉन एक होगा अगला question number 117 आपसे पुछा जा रहा है कि वह समुव जो पर्थम आईनी करन चमता के सही करम को दरसाता है मेरे भी तरो option number D पर्थम आईनी करन चमता के सही करम को दरसाता है याद रखिएगा आईनी करन चमता को ही हम लोग क्या कहते है पर्थम आईनी करन चमता कहते है next question number 118 पुछा जा रहा है कि किसी आबर्त के 4 मुल्टत्त्त की परमानु संख्या 11, 13, 16 और 17 है आधुनी का आबर्सार्णी में इन में से सबसे अधिक धात्विक मुल्टत्त की परमानु संख्या होगी मिरे मित्र जो 11 वाला परमानु तत्त है वो सोडियम होगा एलुमूनियम 13 सल्फर क्या कहिएगा सोला क्लोरीन 17 सबसे मॉस्ट आप कहेंगे सर 11 वाला तत्त होगा इसलिए सर राइट आंसर आपसन नंबर डी हो जाएगा नेक्स्ट कुस्ट नंबर 119 पुछा जा रहा है कि आपर सार्णी में किसी सम्मु में नीचे जाने पर कौन सा गुन नहीं बदलता है परमानु आकार बढ़ जाता है धात्विक गुन बढ़ता है कोसो की संक्या बढ़ती है स्योजक्ता या स्योजी एलेक्ट्रोन समान रहती है तो कौन सा गुन नहीं बदलता है आप कहेंगे स्योजक्ता नहीं बदलता है और लास्ट कुस्टन आप से पुछा जा रहा है कि चार पत्व के electronic विन्यास नीचे दिये गए हैं, निमलिकित में से कोण अधिक electronegative होगा, 285 phosphorus है, आप कहेंगे नहीं होगा, 287 chlorine, 283 aluminum, 286 sulfur, आप कहेंगे most electronegative element हमारा chlorine हो जाएगा, तो मिरमित्र, यह आपका periodic table का पुड़ा का पुड़ा महराथन था, जिसमें हमने 120 question को NCRT के साथ discuss करा है, और मुझे नहीं लगता है कि अब आपको periodic table के कोई भी सवाल परिस्थान करेगा, और मिरमित्र, अगर आप इस session से कुछ सीखे हैं, तो मैं बस एक ही request करूगा, कि आपके पास महुचे और आप उसको सबसे पहले देख पाओ, मिलते हैं फीर अगले वीडियो session में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.